Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखने वाले हैं Class 12th का business studies का full package सीरीज का चैप्टर नंबर फोर। सो आप सबको पता है कि हमने एक नई सीरीज शुरू की है जिसका नाम है full package सीरीज और इसमें हमने अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस एक पर्टिकुलर चैप्टर से रिलेटेड डाले हैं एक वीडियो में। हाँ, ये पर्टिकुलर पैटर्न जो है ये हमने सैम्पल पेपर से उठाया जो कि CBSE ने रिलीज़ किया था। सो, आज हम इसका फोर्थ चैप्टर सॉल्व करने वाले हैं। आई होप आपने पीडीएफ से पहले से ही सारे क्वेश्चंस देख लिए हैं, अटेम्प्ट कर लिए हैं। अब आप सिर्फ यहाँ पे आए हैं ये चेक करने के लिए कि आपके द्वारा अटेम्प्ट किए हुए क्वेश्चंस क्या सही हैं कि नहीं हैं। ठीक है, जिन भी स्टूडेंट्स को नहीं पता है इन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ एक दिन पहले ही अवेलेबल हो जाता है चैनल पे, कम्युनिटी पोस्ट से, वहाँ से आप लिंक ले सकते हैं पीडीएफ का और उसे सॉल्व करके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर इसके साथ साथ एक आपको जानकारी भी दे दूं that magnet brains ने अब अपनी बुक्स भी निकालना शुरू कर दिया है। बुक्स भी हैं, ई बुक्स भी हैं, जिसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी, एमसीक्यू क्वेश्चंस मिल जाएंगे, सैम्पल पेपर्स मिल जाएंगे, पीवाईक्यूज मिल जाएंगे और जितना पॉसिबल चीज़ें हो सकती हैं वो सारी एक जगह मिल जाएंगी। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म का लिंक है, वहाँ जाना है, उस फॉर्म को फिल करना है, वहाँ से आपकी इन्फॉर्मेशन magnet brains के पास आ जाएगी, वो फिर आपको कॉल करके बताएंगे कि ये बुक्स आपको कैसे मिल सकती हैं। ठीक है, सो जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो फॉर्म जाके फिल कर दीजिए। अभी तक वैसे आप यूज टू हो चुके होंगे full package सीरीज में किस तरह से क्वेश्चन आने वाले हैं या आते हैं, बट एक बार फिर भी मैं रिपीट कर देती हूँ अगर कोई student for the very first time देख रहा है तो। क्वेश्चन वन टू ट्वेंटी आपके रहेंगे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें आपके आएंगे असर्शन रीजन वाले question, match the following, picture based question, case based questions. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन 21 टू 24 होंगे थ्री मार्क्स ईच के, जो कि सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। 25 टू 30 रहेंगे फोर मार्क्स ईच के, ये again subjective wise subjective questions होंगे, इसमें केस बेस्ड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। 31 टू 34 रहेंगे six marks question each and इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे as well as case based questions भी आएंगे। ध्यान दीजिएगा, picture based question for the very first time business studies में आपके सामने आने वाले हैं। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, प्रेपरेशन ऐसी कर सकते हैं कि हर चैप्टर में जितनी भी पिक्चर्स दी हुई हैं और उनके नीचे जो कैप्शन लिखे हुए हैं उनको अच्छे से अपने जहन में बिठा ले, ताकि कोई भी पिक्चर आपके पेपर में आए आप फट से पहचान जाए ये उस चैप्टर से रिलेट करते हैं, इस चीज़ के बारे में। ठीक है, चलिए, टाइम अलाउड थ्री आवर्स है, मतलब ऑब्वियसली तीन घंटे का आपका पेपर रहता है जिसमें आपको अपना पूरा पेपर फिनिश करना होता है। अस्सी नंबर का ये पेपर रहेगा, बीस नंबर आपके प्रोजेक्ट के रहेंगे एंड इसमें टोटल थर्टी फोर क्वेश्चंस होंगे। हर क्वेश्चन के आगे मार्क्स लिखे होंगे, तो मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको कंटेंट लिखना होगा। आंसर आपका टू द पॉइंट होना चाहिए, फालतू कोई बकवास नहीं लिखनी है। तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन में 50 टू 75 वर्ड्स होने चाहिए। 44 मार्क्स वाले क्वेश्चन में 150 वर्ड से ऊपर नहीं जाना चाहिए। 6 मार्क्स वाले क्वेश्चन में 200 वर्ड से ऊपर नहीं जाना चाहिए। हर एक पार्ट को साथ में अटेम्प्ट करें क्वेश्चन के, अलग अलग पार्ट्स को अलग अलग मतलब जगह अटेम्प्ट ना करें, ठीक है। चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से, जो कि क्या है, एमसीक्यू क्वेश्चन है, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है और आपको अटेम्प्ट करना है कौन सा वाला करेक्ट आंसर है। ये बोल रहे हैं which of the following is an activity which requires a manager to look ahead and anticipate changes, organising, staffing, planning, controlling. इनमें से वो कौन सी एक्टिविटी है जिसके चलते हुए मैनेजर आगे देखता है और एंटिसिपेट करता है चेंजेस। एंटिसिपेट करने का मतलब होता है आंकलन करना, मतलब हुई नहीं है वो चीज़ अभी तक, बट आप पहले से उसे थोड़ा सा you know को गेस करके देख रहे हैं। गेसिंग वर्क जो होता है ना वो है। तो ऐसा कौन सा वाला एक्टिविटी है इनमें से जिसमें मैनेजर ये काम करता है? क्या वो ऑर्गेनाइजिंग है, क्या वो स्टाफिंग है, क्या वो planning है, क्या वो कंट्रोलिंग है? And the correct answer is planning. देखिए अभी ये planning चैप्टर में था तो आपके लिए इजी था मार्क करना, ये planning है, but when it comes to your final exam वहाँ पे आपको नहीं पता होगा ये कौन से चैप्टर से रिलेट करता है, तो वहाँ पे आपको ऐसे वर्ड्स पे रिलाई करना पड़ेगा। लुक अहेड, आगे देखना, एंटिसिपेट करना, तो ये सारी चीज़ें हम कहाँ करते हैं, planning में करते हैं। हम फ्यूचर के बारे में जब भी सोचते हैं, जब भी उनके बारे में एंटिसिपेट कर रहे होते हैं, तो वो फ्यूचर की बात है, और आज की डेट में हम फ्यूचर के लिए कुछ कर रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं, planning बोलते हैं। So C will be the correct answer of this question. चलिए let's move to the second question. It says planning gives direction, reduces the impact of change, minimizes waste and redundancy, and uh, establishes chaos among departments, sets the basis used for promotion of individuals within the organization, planning guarantees safeguard from external environment, sets the standard used, used in controlling. Okay. ये बोल रहे हैं कि planning डायरेक्शन देती है, चेंज के इम्पैक्ट को रिड्यूस करती है, वेस्टेज को रिड्यूस करती है, एंड मतलब एक और प्लस पॉइंट बताना है आपको planning का। जितने भी ऊपर लिखे हुए हैं planning के एडवांटेजेस हैं, और आपको उन एडवांटेजेस में मतलब उस लिस्ट में एक और एडवांटेज ऐड करना है, तो you you basically have to find this कि यहाँ पे कौन से वाला एडवांटेज लिखा हुआ है। It sets the standards used in controlling, ये कंट्रोलिंग में जो स्टैंडर्ड्स यूज होते हैं वो सेट करती है। Planning guarantee safeguard from external environment, external environment से आपको सेफगार्ड गारंटी करती है। वर्ड्स पे जाना, स्पेसिफिकली वर्ड्स पे जाना। Sets the basis used for promotion of individuals within the organization, organization में इंडिविजुअल्स की प्रमोशंस कैसे होंगी उनके लिए स्टैंडर्ड सेट करती है। Establishes chaos among department, departments के बीच में बीच में कियोस एस्टेब्लिश करती है, मतलब हॉच पॉच। ये तो बिल्कुल नहीं है आंसर।
Promotion का क्या लेना देना है planning से? Planning guarantees safeguard from external environment. Guarantees actually seriously no. Right answer क्या होगा आपका? डी होगा। क्यों? क्योंकि ये तीनों क्लियरली गलत चीज़ें दी हुई हैं। planning कभी भी गारंटी नहीं करती किसी चीज़ की। Planning do not guarantee success, हमने पढ़ा था एक फीचर, राइट? सो ये चीज़ तो बिल्कुल गलत है, ऊपर वाली तो बिल्कुल ही गलत है। सो ओनली ऑप्शन हमारे पास बचता है डी, तो D will be the correct answer. ये एडवांटेज है हमारा planning का। तो सेकेंड क्वेश्चन का आंसर है D. Third question, planning involves dash. It is essentially the process of choosing among various alternatives. Mental exercise, decision making, wasteful activities, both A and C. Planning involves dash. It is, it is essentially the process of choosing among various alternatives. Planning में dash involve होता है और ये एक प्रोसेस है जिसमें आप वेरियस ऑल्टरनेटिव्स के बीच में से चूज करते हैं। Mental exercise, decision making, wasteful activities, B and C. Planning में क्या इंक्लूडेड होता है, क्या इन्वॉल्व होता है जिसमें आप वेरियस ऑल्टरनेटिव्स में से चूज करते हैं? ये वेरियस ऑल्टरनेटिव्स हैं, इनमें से आप चूज कर रहे हैं, ये क्या है? चूज करना क्या कहलाया जाएगा? डिसीजन मेकिंग। यहाँ पे आप डिसाइड कर रहे हैं कि हमें ये चाहिए out of all these. So B will be the correct answer. Planning involves decision making, feature में भी था। चलिए fourth question, All other managerial functions are performed within the framework of plans drawn. Thus, it can be said that planning precedes other functions. This statement describes which function of planning. Planning focuses on achieving objectives. Planning is pervasive. Plan, primacy of planning. Planning is futuristic. बताइए क्या होगा इसका correct answer? All other managerial functions are performed within the framework of plans drawn. जो भी प्लान्स बनाए हैं, बाकी जितने भी फंक्शंस होते हैं, ऑर्गेनाइजिंग हो, स्टाफिंग हो, डायरेक्टिंग हो, कंट्रोलिंग हो, ये सारे planning के फ्रेमवर्क के अंदर अंदर ही पूरे किए जाते हैं। और planning बेसिकली प्रीसीड्स करती है अदर फंक्शन को, मतलब सबसे पहले planning आती है, उसके बाद बाकी सारे फंक्शन शुरू होते हैं। ये वाली स्टेटमेंट planning को एज अ फंक्शन क्या डिस्क्राइब करती है? Planning focuses on achieving good goals, planning is pervasive, primacy of planning, planning is futuristic. बताइए, planning सबसे पहले आता है, बाकी सब लेट आते हैं, उसके बाद आते हैं। ये चीज़ क्या बताती है planning के बारे में? कि planning सबसे पहले आता है। अब planning सबसे पहले आता है, ये कौन सी चीज़ में बोला हुआ है? planning सबसे पहले आता है, प्रीमेसी ऑफ planning में बोला गया है। So C will be the correct answer.
हर एक लाइन में वो क्या बताने की कोशिश कर रहे थे कि बाकी सारी चीज़ें बाद में आती है, planning सबसे पहले आता है। तो planning सबसे पहले आता है, तो primacy of planning will be the correct answer. चलिए question fifth, Planning is a thinking process, the organized foresight, the vision based on facts and experience that is required for intel intelligent action. This definition of planning is given by Henry Ford, uh, Alfred and Betty Hurley, P.W. Taylor. ये है थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन, ये रट्टेबाजी वाला क्वेश्चन है। एक डेफिनेशन दी हुई है ऊपर और नीचे चार ऑप्शन दिए हुए हैं अलग अलग इंसानों के, और आपसे पूछा हुआ है कि बताइए ऊपर दी हुई डेफिनेशन कौन से इंसान द्वारा दी गई थी। डेफिनेशन क्या बोलती है? Planning is a thinking process. Planning में सोचना पड़ता है, वो एक सोचने वाली प्रक्रिया है। द ऑर्गेनाइज फोरसाइट, इसमें हम आगे के बारे में सोचते हैं। फोरसाइट मतलब फ्यूचर को देखते हैं ऑर्गेनाइज्ड वे में। The vision based on facts and experience, facts और एक्सपीरियंस के बेसिस पे जो विजन फॉर्म होता है वो। Required for intelligent action, intelligent action के लिए जो रिक्वायर्ड होता है वो। ये डेफिनेशन planning की दी थी किसने? रट्टेबाजी वाला क्वेश्चन है and the correct answer is Alfred and Betty. चलिए question sixth, Planning provides the standards against which actual performance is measured. In the light of the statement, identify the benefit of planning from the following. Planning establishes standard for controlling. Planning provides direction. Planning is a mental exercise. Planning involves decision making. Planning provides standards against which the actual performance is measured. Planning standard set करता है जिसके against actual performance को measure किया जाता है। इस स्टेटमेंट के लाइट में आप बताइए बेनिफिट planning का। ये चार बेनिफिट्स लिखे हुए हैं, लेकिन आपको इस स्टेटमेंट से रिलेट करता हुआ कोई बेनिफिट बताना है। पहला है planning establishes standard for controlling. Planning standard form करता है कंट्रोलिंग के लिए। Planning डायरेक्शन प्रोवाइड करता है। Planning एक मेंटल एक्सरसाइज है। Planning इन्वॉल्व्स डिसीजन मेकिंग। देखिए हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को कब मेजर करते हैं स्टैंडर्ड से, कौन से वाले पार्ट में करते हैं? कंट्रोलिंग में करते हैं। कंट्रोलिंग में काम ही यही होता है। एक्चुअल परफॉर्मेंस, स्टैंडर्ड सेट, दोनों को कंपेयर करो, राइट? यही होता है ना। तो planning establishes standard for controlling will be the correct answer of this question. Simple. अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए बहुत सिंपल आए हैं। I hope ये सारे क्वेश्चन आपके सही थे। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन है, name the most critical step in the process of planning. Planning में जो सबसे क्रिटिकल स्टेप होता है उसके बारे में बताइए। planning में जो सबसे क्रिटिकल स्टेप होता है उसके बारे में बताइए। Implementing the plan, developing the plan, selecting the best possible course of action, none of the above.
बताइए सबसे क्रिटिकल स्टेप कौन सा होता है? इंप्लीमेंट करना प्लान को, डेवलप करना प्लान को, best possible course of action को सेलेक्ट करना, या फिर none of the above. Life में सबसे बड़ी वाली चॉइस कब आती है, सबसे बड़ा वाला डिलेमा कब आता है? जब आपके पास चॉइस होती है, ये करूँ या ये करूँ, साइंस लूँ या कॉमर्स लूँ, कॉमर्स लूँ आर्ट्स लूँ, कॉमर्स में भी सीए करूँ सीएस करूँ, ये करूँ वो करूँ, ऐसी होती है ना। जब आपके पास चॉइसेस होती हैं और चॉइसेस में से आपको एक चीज़ चूज़ करनी होती है, तभी डिलेमा आता है, तभी सबसे मुश्किल डिफिकल्ट सिचुएशन आपको लगती है। तो planning में भी सबसे क्रिटिकल सबसे मुश्किल सिचुएशन कब आती होगी? जब आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑल्टरनेटिव में से सेलेक्ट करना पड़ता है, selecting the best possible course of action. ठीक है, चलिए eighth question, what is meant by follow up action as the step involved in the process of planning. Planning में एक स्टेप होता है, लास्ट स्टेप होता है उसका फॉलो अप एक्शन। इसका मतलब क्या होता है? Managing the plan, checking the plan, selecting the plan, none of the above. क्या मतलब होता है फॉलो अप का? फॉलो अप लेते रहना, क्या मतलब होता है इसका? चेकिंग द प्लान, चेक करते रहना, फॉलो अप लेते रहना मतलब चेक करते रहना कि जो चीज़ें डिसाइड किया है बिल्कुल वैसे ही हो रही है कि नहीं हो पा रही है वैसे। Ninth question, some plans are used repeatedly in similar situation. Identify the type of plan. कुछ प्लान्स को हम बार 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 जब सेम सिचुएशंस आती हैं तो इस्तेमाल करते हैं। ऐसे प्लान्स के लिए एक नाम रखा गया है, क्या है वो नाम? Standing plan, simple use plan, policy plan, none of the above. एक प्लान जिसको बार बार इस्तेमाल किया जा रहा है उसको हम किस नाम से जानते हैं, किस नाम से बुलाते हैं उसे हम? उसे हम बुलाते हैं स्टैंडिंग प्लान के नाम से। सिंगल यूज प्लान का मतलब होता है एक बार इस्तेमाल होगा, स्टैंडिंग प्लान का मतलब होता है बार बार इस्तेमाल होगा। नाइन्थ का आंसर क्या है? ए। टेंथ का answer, name the type of plan which is in the form of general statements and channelizes energies towards a particular direction. Budget, rule, policy, method. Name the type of plan, उस प्लान का टाइप बताइए, उसका नाम बताइए, which is in the form of general statement, जो जनरल स्टेटमेंट्स के फॉर्म में होता है और पर्टिकुलर डायरेक्शन में सारी एनर्जी को चैनलाइज करता है, उस तरह के प्लान का नाम बताइए। बजट, रूल, पॉलिसी, मेथड, बताओ। And the correct answer is policy. ये चैनलाइज करते सारी एनर्जी पूरे एक डायरेक्शन में। अच्छा, इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे आएंगे टाइप्स ऑफ प्लान्स पे बेसिस बेस मतलब टाइप्स ऑफ प्लान्स के बेसिस पे। तो ये वाला टॉपिक ना थोड़ा सा आईएमपी मार्क कर लेना और अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। चलो टेंथ का आंसर है C. Now let's move to question number 11। ये क्या बोलता है देख लेते हैं।
A company wants to introduce a new product, new products नहीं, new product. What type of plan should it prepare? एक कंपनी है जिसको नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है, उसे किस तरह का प्लान बनाना चाहिए? Objective, strategy, policy, none of the above. एक कंपनी है उसको नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है तो ऐसे सिनेरियो में उसको किस तरह का प्लान बनाना चाहिए? जब भी कोई कंपनी नया प्रोडक्ट लॉन्च करती है तो किस तरह का प्लान बनाती है? ये एग्जैक्ट आपकी बुक में लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, तभी बोलती हूँ एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन पढ़ो और अंदर डाल लो अच्छे से। चारों में से बताओ क्या होगा आपका correct answer. And the correct answer is strategy. जब भी आप नया प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो आप स्ट्रैटेजी बनाते हैं अपने कंपेटिटर्स को ध्यान में रखते हुए। तो अगर न्यू प्रोडक्ट के बारे में बात हो रही है या फिर कंपेटिटर के बात, बारे में बात हो रही है, आपका आंसर स्ट्रैटेजी होगा। चलिए question number 12, it says which plan is defined as the formalized और systematic way of doing routine and repetitive jobs. जब आपको रूटीन और रेपिटेटिव जॉब्स करनी होती हैं तो उस टाइम पे एक सिस्टमैटिक वे से फॉलो करने वाला प्लान बनता है, मतलब हर चीज़ सिस्टमैटिक वे से हम फॉलो करें, इसके लिए एक प्लान बनाया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Which plan is defined as a formalized or systematic way of doing routine and repetitive jobs? Objective, strategy, method, none of the above. Strategy तो नहीं है for sure, none of the above भी नहीं है। चलिए 50-50 की चॉइस आपको दे दी है, बताओ क्या होगा आपका correct answer. And the correct answer is method. Method मतलब रूटीन जॉब जो आपको करनी है वो सिस्टमैटिक तरीके से। मेथड का मतलब होता है सिस्टमैटिक तरीके से करने वाला, अ, बताने वाला कि सिस्टमैटिक तरीके से कैसे होगा काम वो। तो C will be the correct answer. चलिए थर्टींथ है, single use plans are formulated to achieve a specific target, responsible and can be easily fixed, comes under the standing plan, none of the above. Single use plan जो होता है इसके बारे में मैंने आपको तब बताया था जब स्टैंडिंग प्लान से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। तो सिंगल यूज प्लान्स जो होते हैं वो होते हैं जो कि एक स्पेसिफिक टारगेट को अचीव करने के लिए बनाए जाते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं और ईजिली फिक्स किए जा सकते हैं, जो कि स्टैंडिंग प्लान के अंदर आते हैं। बताओ क्या होगा आपका correct answer? None of the above नहीं है आंसर। चलो ये भी बोल देती हूँ, ये, ये भी नहीं है। 50-50 की चॉइस, जल्दी बोलो। A will be the correct answer क्योंकि स्टैंडिंग प्लान के अद-, अंदर नहीं आते, स्टैंडिंग प्लान अलग होते हैं, sta-, सिंगल यूज प्लान अलग होते हैं। स्टैंडिंग प्लान का मतलब होता है एक ही प्लान को बार बार यूज करना, सिंगल यूज प्लान का मतलब होता है एक ही बार इस्तेमाल करना, ठीक है। तो A will be the correct answer. Question 14, planning is deciding in advance what is to be done. It involves the selection of objectives, policies, procedures and programs among alternatives. This definition has been given by M E Hurley, Peter Drucker, Henri Fayol, Chester Barnard. बताओ ये एक डेफिनेशन दी हुई है, जैसे पहले अल्फ्रेड वाली थी, अल्फ्रेड एंड बेटी वाली डेफिनेशन थी, वैसे ही ये एक डेफिनेशन है जो आपको दी हुई है और आपको बताना है कि ये किस इंसान ने दी है। Planning is deciding in advance. Planning का मतलब है एडवांस में डिसाइड करना कि क्या करना है। इसमें सिलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स होता है, पॉलिसीज होता है, प्रोसीजर्स होता है, प्रोग्राम्स होता है अमंग ऑल्टरनेटिव्स। अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स के बीच में ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करना, पॉलिसीज डिसाइड करना, प्रोसीजर्स डिसाइड करना, प्रोग्राम्स डिसाइड करना। ये किसने बोला है? अगेन रट्टेबाजी वाला क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है and the correct answer is M E Hurley ने बोला है ये। चलिए fifteenth question, plans are made for a specific time period. At the end of such time period new plans have to be drawn. Identify the feature of planning. Planning is pervasive, planning, planning is futuristic, planning involves decision making, planning is continuous. जल्दी बताओ। प्लान स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए बनाए जाते हैं और जब वो स्पेसिफिक टाइम पीरियड निकल जाता है तो नए प्लान्स बनाने पड़ते हैं। ये planning के एक फीचर के बारे में बताता है, आपको बताना है वो कौन सा फीचर है। Planning is pervasive, planning is futuristic, planning involves decision making या planning कंटिन्यूस होता है। जल्दी बताओ। एक प्लान खत्म, दूसरा प्लान बनाओगे, दूसरा प्लान खत्म, तीसरा प्लान बनाओगे, तीसरा प्लान खत्म, चौथा प्लान बनाओगे। कौन से फीचर के बारे में तुम्हें बता रहा है कि प्लान कभी भी रुकते नहीं हैं। Planning is continuous. Planning is what? Continuous. चलिए सिक्सटींथ क्वेश्चन, सिक्सटींथ क्वेश्चन है पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन। ये लिखी हुई है एक, मतलब ये तुम्हें दिख रही है एक पिक्चर, उसके नीचे छोटा सा कैप्शन लिखा हुआ है planning keeping an objective, keeping the objective in view and being in action. ये क्या कर रहे हैं, जैसे वो बोलते हैं ना, अर्जुन की नज़र सिर्फ फिश की उस पे थी, आँख पे थी, तो उसने एकदम एग्जैक्ट निशाना लगाया था। वैसे ही जो बास्केटबॉल खेल रहे हैं उनकी नज़र बिल्कुल इस you know उस पे है, नेट पे है, और मतलब वो वहीं देखते हुए अपने बास्केटबॉल को बास्केट करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है वो ये है, first step of planning process is follow up, setting objective, choosing best alternative, developing premises. Planning की शुरुआत कहाँ से होती है? planning की शुरुआत का फर्स्ट जो स्टेप होता है, planning एक पूरी प्रोसेस है जिसमें अलग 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 स्टेप्स होते हैं, तो इसमें जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या है बताइए। planning का फर्स्ट स्टेप क्या है? सेटिंग ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव को देखना, सेट करना, ताकि आपकी पूरी की पूरी जो एक्शन हो, जो planning हो, वो उसके ऊपर बेस्ड हो। तो सबसे पहले अपना ये, मतलब अर्जुन ने भी जब तीर उठाया था तो सबसे पहले उसने क्या देखा था? उसने ये देखा था कि भैया वो मछली की आंख कहाँ पे है, उसको ध्यान में रखते हुए उसने तीर उठाया और ऐसे फिर मारा। तो उसका पूरा एक्शन किस पे बेस्ड था? उसके ऑब्जेक्टिव पे, उसके गोल पे, उस वो जो, जो चीज़ अचीव करना चाहता है उस पे। तो पहले मंजिल तय करो, उसके बाद रास्ते फिक्स करना। So setting objective will be the first, will be the correct answer. चलिए सेवनटीन्थ क्वेश्चन है असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन। जिन भी स्टूडेंट्स को नहीं पता असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं वो जान लो।
इसमें लिखे होते हैं दो सेंटेंस, एक लिखा होता है असर्शन में, एक लिखा होता है रीजन में। आपको सबसे पहले ये पता लगाना होता है ये दोनों जो भी ऑप्शन लिखे हुए हैं क्या वो करेक्ट हैं या इनकरेक्ट हैं। अगर ये दोनों ही आंसर्स में से एक आंसर इनकरेक्ट, एक स्टेटमेंट इनकरेक्ट है तो आपका आंसर इन दोनों में से होगा। लेकिन अगर ये दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं तो आपका आंसर इन दोनों में से होगा। अब ये कैसे पता लगाएं कि ये वाला करेक्ट आंसर है, ये वाला करेक्ट आंसर है, तो ये ऐसे पता लगेगा कि अगर मान लीजिए ये दोनों करेक्ट हैं एज वेल एज ये इससे कनेक्टेड है, मतलब नीचे जो लाइन लिखी हुई है वो ऊपर वाली लाइन से कनेक्टेड भी है एज वेल एज उसका अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी दे रही है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। लेकिन अगर दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं और नीचे वाला ऊपर वाले का सही रीज़न नहीं दे पा रहा है तो आपका आंसर क्या होगा, बी होगा। अंडरस्टूड? तो इस तरह से आपको आंसर करना है असर्शन रीजन का। चलिए पढ़ लेते हैं क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन। ओके, सो असर्शन में ये बोलते हैं planning is a choice making activity. Planning में चॉइस मेकिंग इंक्लूडेड होता है। रीजन में बोलते हैं planning involve selecting the best alternative out of various available options. जितने भी ऑप्शंस आप, आपके पास अवेलेबल होते हैं उनमें से बेस्ट ऑप्शन को चूज करना is planning. So first में है planning is a choice making activity, planning में चॉइस मेकिंग होती है, और दूसरे में बोला बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स होते हैं जिसमें से एक चीज़ चूज करनी होती है। अब आप पता लगाओ सबसे पहले तो क्या ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। अगर करेक्ट हैं तो दोनों स्टेटमेंट्स क्या एक दूसरे से लिंक्ड हैं और एक दूसरे को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही हैं? तो यहाँ पे शायद आंसर होना चाहिए हाँ, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। planning में होती है चॉइस मेकिंग, planning में करना पड़ता है डिफरेंट डिफरेंट ऑल्टरनेटिव में से एक चूज। सो यस, दोनों ही जो हमारे स्टेटमेंट्स uh, है वो करेक्ट हैं and at the same time ये दोनों आपस में लिंक्ड भी हैं, क्योंकि ऊपर वाला जो बोला हुआ है उसका सही एक्सप्लेनेशन बी में मिल रहा है, रीजन में मिल रहा है। सो यहाँ पे आंसर क्या होगा, ए होगा। Both assertion and reason are true, ये दोनों ही ट्रू हैं और रीजन में लिखी हुई चीज करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन की। अंडरस्टूड? चलिए इसी बात पे चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट इज क्वेश्चन नंबर 18। ये भी अगेन क्या है, असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है। इसमें ये बोलते हैं असर्शन में planning bridges the gap between where we are and where we want to go. Planning bridge करता है गैप जहां हम हैं और जहां हम पहुंचना चाहते हैं उसके बीच का, मतलब जहां हम हैं जहां हम पहुंचना चाहते हैं उसके बीच में जो गैप है वो ब्रिज करता है कौन, planning. रीजन में लिखा हुआ है it involve setting objectives and developing appropriate courses of action to achieve these objectives. इसमें आप बेसिकली ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं और appropriate course of action develop करते हैं ताकि आप ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकें। तो क्या दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? पहले बात तो ये उठती है और उसका आंसर है यस, ये दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट है। अब बात आती है क्या नीचे लिखी हुई स्टेटमेंट ऊपर वाली स्टेटमेंट का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है?
Then again इसका भी आंसर यस है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ए होगा कि यस दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट है और इसमें लिखी हुई चीज़ एक्चुअली इस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही है। ओके, चलिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन, असर्शन में लिखा हुआ है managers need to be given some flexibility to be able to cope with the changed circumstances. Managers को थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी देनी चाहिए ताकि वो चेंज सर्कमस्टांसेस के साथ अब कोप कर सके, मतलब अपने आप को you know use to बना सके, अडेप्ट कर पाए वो चीज़। रीजन में लिखा हुआ है planning रिड्यूसेस क्रिएटिविटी, planning से क्रिएटिविटी रिड्यूस होती है। बताइए क्या ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? अगर करेक्ट है तो क्या ये एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन है? फर्स्ट में लिखा है planning में कुछ फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत होती है ताकि चेंज सर्कमस्टांसेस के साथ हम कोप अप कर सकें, और दूसरा planning क्रिएटिविटी को रिड्यूस करता है। क्या ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? आंसर है यस, ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। planning कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी को लूज करता है। कैसे? देखो सब कुछ प्लान्ड है ऑलरेडी, ऐसा बताया गया है तो मैं ये चीज़ ऐसे करनी है। जो नए लोग आएंगे उनको अपना दिमाग ही नहीं अप्लाई करना पड़ेगा, उनको बस बता दिया गया है तुम्हें ऐसा करना है तो तुम्हें ऐसा करना है, you don't have to think much, तो उनकी क्रिएटिविटी तो चली गई ना। तो यस, ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है और ऊपर में भी यही बोला हुआ है कि चीज़ें आपके अराउंड बदलती रहती है, तो planning में हमेशा आपको फ्लेक्सिबिलिटी का स्कोप रखना पड़ता है कि भाई अगर चीज़ें बदल गई तो तुम उसके अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत मोल्ड कर लोगे। तो दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, लेकिन when it comes to दोनों क्या एक दूसरे की एक्सप्लेनेशन है, तो उसका आंसर होगा नहीं, ये अलग बात बोल रहा है, ये अलग बात बोल रहा है। वो चेंजिंग सर्कमस्टांसेस मतलब डायनामिक वाला पॉइंट बोल रहा है, वेरएज ये क्रिएटिविटी से रिलेटेड पॉइंट बोल रहा है। तो दोनों आपस में अलग अलग चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, दो दोनों सेंटेंसेस हैं करेक्ट, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए लास्ट एमसीक्यू है असर्शन बेस्ड, मतलब असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है। अगेन ये असर्शन में लिखा हुआ है planning is a primary function of management. Planning क्या है? मैनेजमेंट का प्राइमरी फंक्शन है, मतलब पहला फंक्शन है, सारे फंक्शंस इसके बाद आते हैं। रीजन में लिखा हुआ है planning has no meaning unless it contributes to the achievement of predetermined goals. Planning का कोई मतलब नहीं है जब तक वो प्री डिटरमिन्ड गोल्स को अचीव करने में कंट्रीब्यूट नहीं करती है। तो असर्शन में लिखा है प्राइमरी फंक्शन है planning, रीजन में लिखा हुआ है प्राइम planning का कोई मीनिंग नहीं है जब तक वो प्री डिटरमिन्ड गोल्स को अचीव करने के लिए कंट्रीब्यूट नहीं करती है। तो क्या दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है? स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं तो क्या एक दूसरे का रीजन है? And the correct answer is B. Yes, ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है, लेकिन ये बातें अलग-अलग चीज़ों के बारे में कर रही हैं, सेम चीज़ के बारे में नहीं कर रही, इसलिए रीजन मतलब हमारा करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं होगा। So B will be the correct answer of this question. ठीक है, सो ये हो गए हमारे एमसीक्यू यहाँ पे कंप्लीट। ठीक है, चलो अब हम चलते हैं हमारे सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा सो, ये क्वेश्चन को पूछने के तीन अलग अलग तरीके हो सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। एक्चुअली तरीके तो कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे तीन आपके एग्जाम्पल के दिए लिए दिए हुए हैं। फर्स्ट इसमें है planning provides the basis for all other functions of management comment. मतलब planning बाकी सारे फंक्शंस के लिए बेसिस प्रोवाइड करती है, इस चीज़ पे, इस सेंटेंस पे आप कमेंट करिए, ठीक है। या फिर ये इसी क्वेश्चन को सेम मतलब डिफरेंट वे से पूछ सकते हैं, जैसे कि why is planning called the primary function of management, planning को क्यों प्राइमरी फंक्शन बोला जाता है मैनेजमेंट का। या फिर तीसरा तरीका ये हो सकता है पूछने का, what do you mean by primacy of planning, primacy of planning का क्या मतलब होता है। तो तीन अलग-अलग वेज हैं जिनसे आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आंसर सेम ही लिखना है, मतलब इनका कहने का मतलब ये है कि पांच फंक्शंस होते हैं मैनेजमेंट के, उन पांच फंक्शंस में सबसे पहला फंक्शन होता है planning, जिसके बाद सारे फंक्शंस आते हैं और जो बेसिस सेट करता है बाकी सब फंक्शंस के लिए। ये चीज़ हम मानते भी हैं, बस उसी चीज़ को आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है, ठीक है। बट थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ना क्वेश्चन पूछने के तरीके अलग अलग हैं। लाइक फर्स्ट उसमें they ask you to comment, तो यहाँ पे you won't start explaining things, यहाँ पे आप अपना ओपिनियन देंगे, अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे। जब भी कमेंट का वर्ड लिखा होता है क्वेश्चन में तो आपको ये मतलब होता है कि भैया आपको ना इसके ऊपर आपका क्या व्यू है, आपका क्या ओपिनियन है, वो अच्छे से एक्सप्लेन करना है। You don't have to explain the concept, ठीक है। वेरेज ये दो बाकी जो क्वेश्चन हैं, मतलब जिस तरह से ये दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये आपसे मीनिंग uh, पूछ रहे हैं या फिर एक्सप्लेनेशन चाह रहे हैं नॉर्मली, ओके। सो जिस तरह का क्वेश्चन आएगा, जिस पैटर्न से क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसी पैटर्न में ही आप रिप्लाई करेंगे। जैसे एक्सप्लेन लिखा है तो you will explain, explain briefly लिखा है तो आप बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करेंगे। अगर लिखा हुआ है स्टेट तो मतलब आप सिर्फ नाम लिखेंगे, ऐसा सब किया जाता है, ओके। चलिए यहाँ आंसर देख लेते हैं, क्योंकि ये तीन नंबर का है तो आपको ज़्यादा कंटेंट लिखने की जरूरत नहीं है, पचास से सेवेंटी फाइव वर्ड्स में आपका आंसर रहेगा। It says planning lays down the basis for all other functions of the management. ये तो इन्होंने क्वेश्चन वाली लाइन ही क्या कर दी, चिपका दी। All the other managerial functions are performed within the framework of plans drawn. ये बोलते हैं कि सबसे पहले प्लान्स बनते हैं और बाकी जितने भी फंक्शंस होते हैं वो इस फ्रेमवर्क में ही किए जाते हैं। मतलब ये planning में ना हम बाउंड्री सेट कर देते हैं और बाकी जितने भी फंक्शंस होते हैं ना वो उन बाउंड्रीज के विदिन ही किए जाते हैं परफॉर्म, ठीक है। Since planning precedes all other functions, it is called primary function of management or primacy of planning. क्योंकि planning के बाद ही बाकी सारे फंक्शंस शुरू होते हैं, बाकी सारे फंक्शंस की नींव ही planning से रखी जाती है, इसलिए इसे primacy of planning भी बोला जाता है एंड एज वेल एज इसे प्राइमरी फंक्शन भी बोला जाता है, ठीक है।
तो ये हो गया आपका एक्सप्लेनेशन। चलिए let's talk about question number 22। ये बोलता है how planning leads to increase efficiency. हम मानते हैं हमने planning के एडवांटेजेस में एक पॉइंट पढ़ा था कि planning की वजह से एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है। तो यहाँ ये बोल रहे हैं कि कैसे होती है, व्हाई डू यू थिंक कि अगर कोई इंसान अच्छे से planning करे तो एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी? आपको क्या लगता है क्या होगा रीजन? देखो मेरे घर में शादी है, ठीक है, मैंने कोई planning नहीं किया, मैं इधर जा रही हूँ जो मुझे दिख रहा है खरीद के ला रही हूँ, उधर जा रही हूँ जो चीज़ दिख रहा है खरीद के ला रही हूँ, इधर जा रही हूँ जो चीज़ दिख रही है खरीद के ला रही हूँ। मैंने कोई planning नहीं की थी कि मुझे किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। ऐसे में हो सकता है मैं फालतू का सामान खरीदा हूँ, एक बार फर्स्ट शॉप से मैंने वो चीज़ खरीद ली और सेम चीज़ मैं थर्ड शॉप से भी खरीद के आ रही हूँ बिकॉज मेरे यहाँ पर प्रॉपर planning नहीं है। इससे क्या होगा, बिना मतलब की चीज़ें मैंने खरीद ली और समटाइम्स ऐसा भी हो सकता है जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वही स्किप हो गई। तो बिना मतलब की चीज़ें खरीद के आ गए हो तुम, पैसे तुमने वेस्ट कर दिए हैं पूरे, अब वो चीज़ें भी वेस्ट ही होंगी इन अ वे, तो रिसोर्सेज का वेस्टेज हो रहा है। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन तो तुम छोड़ ही दो, वेस्टेज कर रहे हो बल्कि यहाँ पे तुम। And at the same time जो चीज़ें तुम्हें चाहिए थी वही अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पे हौच पौच होगा, कियोटिक सिचुएशन होएगी। तो कहीं ना कहीं अगर हम पहले से प्रॉपरली प्लान कर ले कि हमें इन इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, ये चीज़ यहाँ पे सही से मिलेंगी, इसका ये बजट हम सेट करते हैं, इसका ये बजट हम सेट करते हैं, ओवरऑल हमें इतना खर्चा करना है, ओवरऑल हमें इतनी सारी चीज़ें चाहिए, तो ये सारी planning करने के बाद जब हम उन चीज़ों को लाएंगे, खरीदेंगे, उन पे पैसा स्पेंड करेंगे, तो अल्टीमेटली हम वहाँ पे अपने रिसोर्सेज का, चाहे वो पैसा हो, चाहे टाइम हो, चाहे एनर्जी हो, चाहे कुछ भी हो, उन सब का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर रहे होंगे। अगर हम उन सब का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर रहे हैं तो उससे लीड क्या होता है, एफिशिएंसी, तो मतलब इसका रिजल्ट एफिशिएंसी में ही तो निकलता है, राइट। तो बस वही चीज़ है। It says planning determines in advance what is to be done in future. Planning का मतलब होता है एडवांस में सोच के रखना, एडवांस में डिसाइड करके रखना कि फ्यूचर में क्या करना है, ठीक है। It helps us in knowing as to what we will have to perform in order to achieve the objectives. Objectives achieve करने के लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा इस बारे में जानना हमारे का planning कहलाया जाता है। Various activities of different departments and divisions are carried on in an effective manner, thereby reducing overlapping and wasteful activities. अलग-अलग एक्टिविटीज़ डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की, अ, करवाई जाती हैं बहुत ही इफेक्टिव मैनर में, ताकि ओवरलैपिंग ना हो और वेस्टफुल एक्टिविटीज़ ना हो। जो चीज़ मैंने अभी आपको बोली, ओवरलैपिंग भी ना हो, मतलब ऐसा भी ना हो कोई सामान दो बार आ गया और ऐसा भी ना हो कि कोई सामान आया ही नहीं है, ठीक है। It, uh, results in timely completion of moves. इसकी वजह से मूव्स टाइमली कंप्लीट हो जाते हैं, ये वेस्टेज रिड्यूस करता है और एफिशिएंसी इंक्रीज करता है, ठीक है। तो ये सारे फ़ायदे पहुंचते हैं planning से, इसलिए planning एफिशिएंसी में लीड करता है बोला जाता है। ओके, चलिए Twenty third question है, Why is planning a prerequisite for controlling? How does planning facilitate controlling? दो अलग-अलग तरीकों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Basically they want to know the relationship between planning and controlling. Planning और कंट्रोलिंग कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। देखिए, planning में हम क्या करते हैं? planning में हम ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं कि भैया हमारे ये ऑब्जेक्टिव्स हैं, हमें ये अचीव करने हैं और हमारी पूरी की पूरी जो एक्शन होगी वो इसी के रिस्पेक्ट में होगी, ठीक है। उसके बाद कंट्रोलिंग में हम क्या करते हैं? कंट्रोलिंग में हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस से कंपेयर करते हैं, राइट। ये स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस क्या है? This is nothing just your objective जो तुमने पहले से सेट किए हुए हैं। planning में तुमने कुछ स्टैंडर्ड सेट किए, कंट्रोलिंग में तुमने एक्चुअल परफॉर्मेंस को उन स्टैंडर्ड्स के साथ क्या किया, मैच किया, कंपेयर किया। तो ऐसे में कंपैरिजन करने के बाद जो रिजल्ट आएगा, डेविएशन वेविएशन फाइंड करेंगे, वो सारी चीज़ें डिफरेंट है। लेकिन यहाँ पे जो मेन चीज़ है जानने लायक वो ये है कि जो स्टैंडर्ड सेट किए थे वो कहाँ सेट किए थे, तुमने planning में किए थे। इसलिए बोला जाता है कि planning is a prerequisite for controlling. अगर planning में हम ये स्टैंडर्ड ही सेट ना करें तो फिर हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर किससे करेंगे, कंट्रोलिंग वाले पार्ट में, ठीक है, ये चीज़ है। सो It is, it is said that planning is prerequisite for controlling because planning provides the standards. Planning provides the standards with which actual performance is compared, evaluated and hence controlled by the managers. Standards set किए जाते हैं जिनके साथ actual performance को compare किया जाता है, evaluate किया जाता है और finally मतलब जो managers होते हैं वो उसे क्या करते हैं, control करते हैं अगर ज़रूरत पड़ती है तो। It helps in finding deviation between desired and actual results and take corrective action. ये actual results और जो आपने मतलब अपने लिए स्टैंडर्ड सेट किए थे उन दोनों को कंपेयर करती है, डेविएशन फाइंड करती है और कभी करेक्टिव एक्शन लेने की ऐसी आती है you know, uh, situation तो वहाँ पे करेक्टिव एक्शन भी लेती है, ठीक है। सो planning नहीं हो तो कंट्रोलिंग पॉसिबल नहीं हो पाएगी। रीज़न बीइंग कंट्रोलिंग में जो हम काम करते हैं वो हम planning के काम को ही इस्तेमाल करके करते हैं, मतलब कंपैरिजन करने के लिए जो स्टैंडर्ड्स होते हैं वो यहाँ पे सेट होते हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन को पूछने के तीन अलग-अलग तरीके हैं। First they say briefly discuss the following significance of planning. ना यहाँ पे क्वेश्चन पे जाना, यहाँ क्या लिखा हुआ है, ब्रीफली डिस्कस, मतलब आपको बहुत ही शॉर्ट में डिस्कस करना है फॉलोइंग सिग्निफिकेंसेस को, मतलब planning के बहुत सारे सिग्निफिकेंस एडवांटेजेस होते हैं तो इनको आपको इन दो स्पेसिफिक सिग्निफिकेंसेस को क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। It is planning establishes standards for controlling, planning promotes innovative ideas. Planning innovative ideas को प्रमोट करती है, planning स्टैंडर्ड्स एस्टेब्लिश करती है कंट्रोलिंग के लिए। और state any three points of importance of planning, planning के कोई भी तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट एक्सप्लेन करो। और state any three points of importance of planning function of management, again same. अच्छा सुनो, बस डिफरेंस कहाँ आ रहा है, यहाँ वाले पॉइंट में ना जो एक्सप्लेनेशन है वो तुम्हें दो ऐसे पॉइंट्स की देनी है जो उन्होंने स्पेसिफिकली तुमसे पूछे हुए हैं, और इसमें उन्होंने तुम्हें मौका दिया है कि खुद डिसाइड कर लो तुम्हें कौन से वाले पॉइंट पे एक्सप्लेन करना है। तो ऐसे क्वेश्चन आ गए तो it is very, it's, it's like cake work for you, because आपने जो भी क्वेश्चन मतलब पढ़े होंगे सिग्निफिकेंसेस आप वो लिख सकते हैं जिसमें भी आपकी बेस्ट कमांड होगी। लेकिन ऊपर वाले में ऐसा होगा आपको स्पेसिफिकली इन्हीं दोनों पॉइंट्स को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। So you have to be ready for this, क्योंकि हो सकता है तुम बीच में कुछ पॉइंट्स ऐसे छोड़ दो थिंकिंग कि यार एडवांटेजेस में इतने सारे पॉइंट्स हैं, बस ये वाले पॉइंट्स याद कर लेते हैं, क्यों इतने सारे करने हैं, और जो तुमने स्किप करे वही अगर उन्होंने यहाँ पे तुमसे पूछ लिया तो फिर तुम्हारी, तुम्हारे पास लिखने के लिए कुछ नहीं होगा। So you should be prepared for everything. So ऐसे देख लेना तुम। चलो, आ, इनका था standards for controlling innovative ideas. Okay, so planning establishes standards for controlling में ये बोलते हैं planning involves setting up of objectives which act as standards against which actual performance is measured. ये बोल रहे हैं कि जो planning है ना उसमें हम स्टैंडर्ड सेट करते हैं जो कि एक्चुअल परफॉर्मेंस से हम कंपेयर करते हैं कंट्रोलिंग वाले एस्पेक्ट में। सो, इसलिए कहा जा सकता है कि planning क्या करती है, कंट्रोलिंग के लिए स्टैंडर्ड्स एस्टेब्लिश करती है, जो कि अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी पढ़ा है। तो एक तो इसका प्लस पॉइंट ये हो गया, एक इसका एडवांटेज ये हो गया। Planning promotes innovative ideas. Planning is an intellectual process. Planning में दिमाग लगता है, ये एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है जिसमें आप दिमाग लगा के मेंटल प्रोसेस करके you just find different different things which involves finding better ideas and methods to perform an activity. जिसका मतलब, जिसमें ये होता है कि आपको बेटर आइडियाज फाइंड करने होते हैं, परफॉर्म करनी होती है different different activities. Thus it helps in promoting innovative ideas. इसलिए बोला जा सकता है कि ये इनोवेटिव आइडियाज को प्रमोट करते हैं। अगेन एडिशनल एडवांटेज। अब ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट जो कंप्लीट, ठीक है। जो ये क्वेश्चन था इसमें जो ये पार्ट था ये हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया। अब हम इस पे आ रहे हैं क्योंकि इनमें तीन तीन पॉइंट्स एक्सप्लेन करने के लिए बोले थे, तो तीसरा पॉइंट होगा planning प्रोवाइड्स डायरेक्शन। ये तीसरा पॉइंट आप कोई भी लिख सकते हैं। एक्चुअली उन दोनों में तो आप ये दोनों पॉइंट्स भी स्किप करना चाहें तो लिख सक-, कर सकते हैं, बट हमने क्योंकि आंसर फर्स्ट वाले के अकॉर्डिंग देना था तो हमने ये दो पॉइंट स्पेसिफिकली इंसर्ट किए हैं। By stating in advance how work is to be done, planning and provides direction for action. It reduces aimless activity and makes action more meaningful.
ये कहीं ना कहीं आपको दिशा दिखाती है कि आपको आगे कैसे बढ़ना है। देखो, आपको एक बार पता चल जाए कि मुझे इस दिशा में आगे बढ़ना है तो आप अपने एफर्ट्स लगा सकते हो ना अच्छे से। बट अगर आपको पता ही नहीं है कि आपको जाना किस तरफ है तो आप इधर उधर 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 घूमते रहोगे, you will be wasting your time, right. तो planning आपकी ऐसे मदद करती है कि वो आपको दिशा दिखा देती है कि बेटा तुम्हें मूव इसी दिशा में करना है। सो फिर आगे के स्टेप्स तुम उसके अकॉर्डिंग रखते रहते हो। चलिए ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, what are derivative plans and why they are formulated. Derivative plans क्या होते हैं और क्यों इन्हें फॉर्मुलेट किया जाता है। अच्छा, आप देख लो, ये तुम्हें थोड़ा बहुत हो सकता है ऐसा लगे कि यार ये तो आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चंस को तुम किस तरह से आंसर करोगे वो समझते हैं। डेरिवेटिव प्लान्स में ये बोलते हैं कि ये ऐसे प्लान्स होते हैं जो कि प्राइमरी प्लान्स को एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए बनाए जाते हैं। कहने का मतलब ये है, derivative plans are the supporting plans which are formulated for executing the primary plan. आपने कोई प्राइमरी प्लान बनाया था, उसको सपोर्ट करने के लिए आपने एक एडिशनल प्लान बनाया, उसको आप डेरिवेटिव का नाम देंगे। When the primary plan is decided, the next logical step is to formulate the derivative plan. जब प्राइमरी प्लान को आप डिसाइड करते हैं तो आपका नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप होता है कि डेरिवेटिव प्लान को भी वो करके चले। जैसे इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है कि आपका प्राइमरी प्लान था कि सेल्स को इंक्रीज करना है, ठीक है, आपका प्राइमरी मोटिव, प्राइमरी प्लान था कि सेल्स को इंक्रीज करना है। अब सेल्स को इंक्रीज करने के लिए क्या-क्या चीज़ें लग सकती हैं? क्या प्रोडक्शन बढ़ा दो, मतलब जैसे भी डिमांड आ रही है उसके अकॉर्डिंग फास्ट फास्ट अपने पास प्रोडक्शन रखो, स्टोरेज रखो, स्टॉक रखो, ये रखो वो रखो। साथ ही साथ तुम अपने यहाँ पे जो लोग हैं उनको थोड़ी बहुत ट्रेनिंग दे के और एफिशिएंट बनाओ। तो ये ट्रेनिंग देना दूसरे लोगों को, और नए लोग अगर हायर करने हैं तो वो हायर करो, रिक्रूटमेंट कंप्लीट करो, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट करो, ये आपका क्या हो सकता है, डेरिवेटिव प्लान हो सकता है। ये वाला प्लान कंप्लीटली इस पे बेस्ड है। आपको सेल्स इंक्रीज करनी थी, that's why you went for this plan. अगर ये आपका मेन प्राइमरी प्लान होता ही नहीं तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। क्या एग्जाम्पल दिया मैंने कि अगर किसी इंसान को अपने ऑर्गेनाइजेशन की सेल्स को इंक्रीज करना है तो वो क्या कर सकता है, अपने लोगों को, मतलब नए लोगों को हायर कर सकता है, प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकता है और अपने लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकता है। तो ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, नए लोगों को हायर करना, इसके लिए जो प्लान बनेगा वो डेरिवेटिव प्लान कहलाया जाएगा, whereas the primary plan will be this sales increase करना। So it says if the basic plan is to increase the sale of a product, the derivative plans would be to recruit and train employees, launch and advertising campaign, procure funds etcetera.
समझ में आया? मतलब जैसे पेरेंट कंपनी और वो होती है ना सब्सिडरी, वैसा ही है होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी कंपनी, मतलब एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती है, राइट। बिल्कुल वैसा यहाँ पे है कि एक प्लान बना है उसके ऊपर डिपेंडेंट दूसरा प्लान बना बन रहा है। Okay, so this is derivative plan. और क्यों बनाए जाते हैं हमने बता दिए, ताकि वो प्राइमरी प्लान्स को सपोर्ट कर सके, एडिशनल असिस्टेंस प्रोवाइड कर सके। चार नंबर का क्वेश्चन था, आप चाहो तो थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन और कर सकते हो ऐड, क्योंकि चार नंबर के अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा छोटू सा एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। तो आप पहले लिख सकते हो डेरिवेटिव प्लान, ठीक है, जैसे आपने लिखा डेरिवेटिव प्लान का मीनिंग लिखने के बाद एग्जाम्पल वाला पॉइंट तुम नेक्स्ट पैराग्राफ में डाल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ में जब तुम एग्जाम्पल वाला पॉइंट डालोगे उसके बाद ये क्वेश्चन का answer why they are formulated इसका अलग से लिख देना कि now let's answer the this part कि वाई these are formulated. तो उसमें लिखना कि भाई इसको प्राइमरी वाले को असिस्टेंस प्रोवाइड करनी होती है, इसकी वजह से प्राइमरी वाला एग्जीक्यूट करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है, ये एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड कर देता है। तो ये सारी बातें तुम अलग से लिख देना इंस्टेड ऑफ इसी में ही अंदर लिखने के, ठीक है। क्या बोल रही हूँ मैं, चार नंबर के अकॉर्डिंग ये जो एक्सप्लेनेशन है ये छोटा है, इसलिए इस एक्सप्लेनेशन में हम कुछ चेंजेस कर रहे हैं कि पहले डेरिवेटिव प्लान को एग्जाम मतलब समझा दो, उसके बाद एग्जाम्पल का अलग पैराग्राफ बना दो और उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ बनाओ कि वाई दे आर फॉर्मुलेटेड और उसमें रीज़न लिख दो कि इस इस रीज़न की वजह से वी फील लाइक ये फॉर्मुलेट किए जाते हैं। अंडरस्टूड? चलिए now let's answer, let's see question number 26। ये बोल रहे हैं what is the procedure, give an example for the same. हमने टाइप्स ऑफ प्लान्स पढ़े थे जिसमें हमने एक टाइप पढ़ा था प्लान का प्रोसीजर। आपको बताना प्रोसीजर का मतलब क्या होता है और उसका एक एग्जाम्पल देना है। ओके, चलिए। It is a sequence of steps undertaken to complete a certain activity. It describes the exact manner in which an activity is performed. For example, in the process of staffing of employees, following steps are followed. Uh, estimating manpower, recruitment, selection, placement and orientation. ये बोल रहे हैं कि ये एक सीक्वेंस होता है डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स का, ठीक है, और ये अंडरटेक किया जाता है कोई एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए। आपको कोई एक्टिविटी कंप्लीट करनी है, जैसे कि उन्होंने एग्जाम्पल में दे दिया स्टाफिंग, मतलब आपको क्या करना था, आपको बेसिकली नए लोग हायर करने थे, ठीक है, ये एक एक्टिविटी है। अब ये एक्टिविटी ऐसे नहीं हो सकती कि कैसे भी तुम कर रहे हो, इसमें ना एक सीक्वेंस फॉलो किया जाएगा स्टेप्स का, और वो सीक्वेंस क्या होगा कि पहले आप मैन पावर को एस्टिमेट करेंगे, रिक्रूटमेंट करेंगे, सिलेक्शन करेंगे, फिर उन्हें प्लेसमेंट देंगे एंड ओरिएंटेशन, मतलब उनको इंट्रोड्यूस करेंगे बाकी सब लोगों से। तो आपने एक सीक्वेंस फॉलो फॉलो किया है एक एक्टिविटी कंप्लीट करने के लिए, और वो सीक्वेंस डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स का होगा, ठीक है। तो प्रोसीजर का मतलब क्या हुआ, दिमाग में बिठा लो, क्योंकि मैंने कई बार देखा है पॉलिसी, प्रोसीजर, रूल्स, इन सबको लेके ना तुम बहुत कंफ्यूज हो जाते हो और तुम्हें लगता है कि इसका एक्सप्लेनेशन क्या है। तो देखो प्रोसीजर मतलब इसमें स्टेप्स इंक्लूडेड होंगे ताकि एक एक्टिविटी कंप्लीट हो सके, और ये यूजुअली सीक्वेंस में किया जाता है और ये पूरी प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए किया जाता है, और थोड़ा सा इसका मतलब एक पर्टिकुलर तरीका होता है काम करने का। देन दिस ए मतलब ऑब्वियसली एग्जाम्पल लिखा हुआ है, इतना सा आंसर लिखोगे तो मुझे लग रहा है चार नंबर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम पड़ेगा। uh, तुम एक आधी लाइन और एक्सप्लेनेशन में लिख सकते हो। लाइक इन्होंने एक्सप्लेनेशन यहाँ पे बहुत ही छोटू सा दिया है, जैसे मैंने एक्सप्लेन किया उसमें जैसे दो तीन लाइनें और ऐड कर सको तो वो ठीक बना देगा तुम्हारे, इसको यहाँ तक ले आएगा और फोर नंबर के अकॉर्डिंग है फिर ठीक हो जाएगा, ठीक है। अभी ये फोर नंबर के अकॉर्डिंग मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कम लग रहा है। चलिए, training, performance appraisal, career planning, remuneration, इन्होंने पूरे स्टेप्स को इंक्लूड कर दिया, मतलब लिख दिया यहाँ पे, ओके। चलिए ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन है, explain objective and policy as types of plan using suitable example. जैसे ये क्वेश्चन है ना, इसमें तुम्हारा एक्सप्लेनेशन छोटा नहीं पड़ेगा। रीजन बीइंग इन्होंने एक चीज़ नहीं पूछी तुमसे, एक टाइप ऑफ प्लान नहीं पूछा, इन्होंने दो टाइप ऑफ प्लान साथ में पूछ लिए हैं। पहला कौन सा है, ऑब्जेक्टिव है, दूसरा कौन सा है, पॉलिसी है, और इन दोनों को आपको एक्सप्लेन करना है सूटेबल एग्जाम्पल्स की मदद से। चलिए ऑब्जेक्टिव में this say it refers to the desired future position that an organization seeks to reach. ऐसी डिजायर्ड फ्यूचर पोजीशन जो कि ऑर्गेनाइजेशन सीक करता है अचीव करने के लिए, रीच करने के लिए, उसे हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव। मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे है पर वो यहाँ पहुँचना चाहती है, तो इसके लिए वो जो जिस टाइप ऑफ प्लान को बनाएगी वो क्या कहलाया जाएगा, ऑब्जेक्टिव कहलाया जाएगा। क्या बोला मैंने, एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे है बट वो यहाँ रीच करना चाहती है, तो इसके लिए वो जिस टाइप के प्लान को बनाएगी उसको क्या बोलते हैं हम, उसे हम बोलते हैं objective. It is usually framed by the top management. ये यूजुअली टॉप मैनेजमेंट द्वारा फ्रेम किया जाता है। ऑब्वियसली देखो तुम नॉर्मल सोच के रखो, तुम्हारा स्कूल है, ठीक है, तुम्हारा स्कूल का जो सपना होगा कि वो क्या अचीव करना चाहता है, ये किसके द्वारा डिसाइड किया जाता है? तुम बच्चे डिसाइड करते हो कि मैम इस बार स्कूल का सपना रखते हैं इस साल के लिए ये करेंगे वो करेंगे, नहीं ना, ये तुम्हारी टॉप अथॉरिटीज़ जो होती हैं, principal sir, president, vice president, chairman, vice chairman जो भी बोलते हैं, उन सब के द्वारा तय किया जाता है कि इस बार हम क्या चाहते हैं, हमारा स्कूल क्या क्या अचीव करे, राइट। तो ये काम यूजुअली टॉप मैनेजमेंट द्वारा किया जाता है। They are the end results of managerial activities set in specific quantitative terms for all the departments and units of the organization. ये क्वांटिटेटिव टर्म्स में सेट किया जाता है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, to achieve ten percent increase in sales in the next quarter, next quarter में टेन परसेंट सेल्स इंक्रीज करना। अब ये टेन परसेंट क्या है, क्वांटिटेटिव टर्म है ना, And at the same time ये वो चीज़ बता रहा है कि कहाँ हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को ले जाना चाह रहे हैं, तो यहाँ से आप पहचान सकते हैं ये ऑब्जेक्टिव के बारे में बात कर रहे हैं। कई बार एमसीक्यू भी पूछे जाते हैं, उसमें क्या लिखा होता है कि this organisation has a dream of reaching to thirty percent more sales, ठीक है। तो ऐसे में तुम्हें क्वेश्चन में आ सकता है कि बताओ ऊपर कौन से टाइप ऑफ प्लान के बारे में बात हो रही है, तो वहाँ से पहचान लेना क्वांटिटेटिव है प्लस ड्रीम लिखा हुआ है, ऑब्जेक्टिव है वो, तो वो क्या होगा आपका ऑब्जेक्टिव वाला प्लान होगा। ओके, नेक्स्ट है policy. It is a general statement statement that defines the boundaries within which the decisions are made. ये जनरल स्टेटमेंट्स होती हैं जिनके बीच में ही मतलब जो बाउंड्रीज प्रोवाइड करते हैं और जिसके बीच में ही आप डिसीजंस लेते हो। देखो तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ नया लेके आया है, कुछ रूल लेके आया है, कुछ भी लेके आया है, ठीक है। अब तुम कंफ्यूज हो कि इसे इंटरप्रेट कैसे करें, मतलब उसका ट्रांसलेशन कैसे करें, क्योंकि उसके अलग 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 ट्रांसलेशंस निकल रहे हैं। तो उस टाइम पे तुम पॉलिसीज़ को रेफर करते हो, तुम पॉलिसी देखते हो कि मेरी ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी क्या है। अब उस पॉलिसी से जो भी लिंक्ड आपको ट्रांसलेशन लग रहा होगा, you just have to follow that, that's it. तो पॉलिसी बेसिकली आपको एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, एक जनरल स्टेटमेंट होता है जो कि आपको बाउंड्री सेट करके देता है कि आपको जितने भी डिसीजंस लेने हैं, जितनी ट्रांसलेशन करनी है, इसी के बेसिस पे करनी है। It helps in solving recurring problems easily, for example sale on sale on cash basis only. ये आपकी रेकरिंग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, ईजिली uh, सॉल्व करने के लिए काम आते हैं। और इसके एग्जाम्पल में कैश बेसिस पे सेल करना लिखा हुआ है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी है कि हम तो सिर्फ कैश में डील करते हैं, तो अगर आप नया कुछ लेके आ रहे हैं तो इंटरप्रिटेशन में यही आएगा कि भैया ये तो कैश में ही डील करेंगे, ठीक है। चलिए अब ये कर लीजिए आप। मैंने क्या किया है, आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका नहीं दिया यार एक्चुअली। चलो तो ये ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, मैं फटाफट आपको स्क्रीनशॉट दिलवा रही हूँ। Twenty second question, this is the answer. Twenty third question, this is the answer. Twenty fourth, ये है आंसर। ट्वेंटी फिफ्थ, ये है answer. Twenty sixth, this is the answer. Twenty seventh, ये है आंसर। अब हम आ गए हैं ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में और ये पूछ रहा है differentiate between method and budget as types of plans. आपको मेथड्स एंड बजट में डिफ्रेंशिएशन करना है। ये अलग-अलग दो तरह के प्लान्स होते हैं, मतलब काइंड ऑफ सारे क्वेश्चन जितने भी आ रहे हैं वो टाइप्स ऑफ प्लान्स के बेसिस पे ही आ रहे हैं। और मैंने आपको पहले ही स्टार मार्क करके बोला हुआ है कि ये आईएमपी टॉपिक है, मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे स्किप मत कीजिएगा कृपया करके।
मेथड एंड बजट को डिफ्रेंशिएट करना है तो इसमें ऑब्वियसली डिफ्रेंशिएशन में हम क्या बनाते हैं, टेबल बनाते हैं। टेबल में सबसे पहले बेसिस लिखा हुआ है, फिर मेथड को एक्सप्लेन किया हुआ है, फिर बजट को एक्सप्लेन किया हुआ है। सबसे पहला पॉइंट है मीनिंग। मीनिंग में ये बोलते हैं it provides the prescribed way और manner in which a task is performed. ये तरीका बताता है, एक प्रेस्क्राइब्ड वे बताता है किसी भी काम को करने का। नॉर्मल लैंग्वेज में भी जब हम बोलते हैं तो हम मेथड को क्या बोलते हैं, मतलब किस वे में यूज़ करते हैं कि इस काम को करने का मेथड ये होना चाहिए, ये इस मेथड से होता है। That means ये एक तरीका बता रहा है ना हमें कि काम कैसे होना चाहिए। तो मेथड का मतलब वो होता है, वेयर एज बजट का मतलब होता है जैसे it is a statement of expected results expressed in numerical terms. यहाँ पे जो ये न्यूमेरिकल टर्म्स है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है। रीजन बीइंग ये जितना भी बजट में चीज़ें लिखी होती है वो क्वांटिटी में लिखी होती है, मतलब वो फिगर्स में लिखी होती है, ये नंबर्स में बात करते हैं सारी, चाहे वो इनकम की हो, एक्सपेंडिचर की हो, प्रॉफिट की हो, दिस की हो, दैट की हो, सारे के सारे जितने भी चीज़ें इसमें मेंशन होती है वो फिगर्स में होती हैं। ओके, फिर पर्पस में ये बोलते हैं they provide standardised way of doing routine jobs. ये एक स्टैंडर्डाइज तरीका बताते हैं रूटीन जॉब्स को करने का। फॉर से किसी इंसान को ऑफिस जाना है, वो अब हर रोज़ ऑफिस जाएगा, तो वो ऑफिस जाता कैसे है, वो घर से पहले you know rickshaw वगैरह लेता है, फिर आगे मेट्रो करता है, फिर मेट्रो से आगे रिक्शा लेता है, फिर ऑफिस पहुँचता है। तो ये उसका रूटीन टास्क है जो वो हर रोज़ करता है और उसको करने का तरीका हम बताने की कोशिश करें तो वो उसका मेथड होगा। They provide a basis for control of activities. Budget में बेसिकली हम एक्टिविटीज़ को किस तरह से कंट्रोल में रख सकते हैं उसका एक बेसिस बताया जाता है। देखिए अब जैसे मान लीजिए मैं बोलती हूँ कि हमारा टोटल बजट किसी एक पर्टिकुलर इवेंट के ऊपर पचास हज़ार हो सकता है, तो वो हमें एक बता देगा कि हमें इसी के अंदर सब कुछ मैनेज करना है, तो हमारी एक्टिविटीज़ सब कुछ विद इन दैट अमाउंट होनी चाहिए, तो वो एक रिस्ट्रिक्शन सेट कर देता है kind of kind. They come under standing plans. ये स्टैंडिंग प्लान्स में आता है। स्टैंडिंग प्लान्स का मतलब क्या होता है, एक प्लान जो बार बार चले। अब थोड़ा सा लॉजिक ही लगा लेना, रूटीन जॉब बोले तो वो काम जो तुम बार बार करते हो, बार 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 करते हो, ठीक है। अब रूटीन जॉब को कौन बताता है, मेथड बताता है। मेथड फिर अब ऑब्वियसली स्टैंडिंग प्लान ही होगा ना, क्योंकि स्टैंडिंग प्लान का मतलब क्या होता है, एक ऐसा प्लान जो कि लॉन्ग लास्टिंग वे में चलता है, चलता जाता है, चलता जाता है, रेकरिंग नेचर का होता है, मतलब रीअकरिंग, मतलब रेकरिंग वे में इस्तेमाल होता है। वेयर एज बजट जो होता है वो सिंगल यूज़ प्लान होता है, एक बार इस्तेमाल हो गया। जैसे मान लीजिए घर में शादी थी, उसका हमने बजट बना लिया, अब घर में शादी खत्म तो बजट खत्म, है ना। अब दूसरी शादी पे दूसरा बजट बनेगा, सेम बजट को थोड़ी ना अप्लाई करेंगे। पहले आपके यहाँ पे लड़की की शादी थी तो उसमें आपने अलग बजट बनाया था, लड़की की शादी पे ज़्यादा खर्चा होता है तो आपने उसके अकॉर्डिंग बजट बनाया था। अब तुम्हारे यहाँ पे लड़के की शादी है, अब लड़के की शादी पे ऑब्वियसली कम खर्चा होता है, तो ऐसे में बजट दोबारा से बनेगा ना।
That's the thing. Okay, so ये है डिफ्रेंसिएशन के पॉइंट्स, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फटाफट। फिर हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट उस पर, that is question number 29, और ये बोल रहा है differentiate between standing and single use plans. Obviously most awaited question. मेरे को ऐसा लगता है ये क्वेश्चन तो आ ही जाएगा आपका। स्टैंडिंग प्लान और सिंगल यूज प्लान के बीच में आपको डिफ्रेंशिएट करके बताना है, ठीक है। क्या करना है, स्टैंडिंग प्लान और हमारे सिंगल यूज प्लान के बीच में डिफ्रेंसिएशन करना है। सबसे पहले तो तुम यही मान लो स्टैंडिंग प्लान मतलब जो खड़ा रहेगा खड़ा रहेगा खड़ा रहेगा खड़ा रहेगा सालों सालों तक, वेयरएज जो हमारा दिस, uh, सिंगल यूज प्लान है वो सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल होगा, राइट। सो यहाँ ये बोलते हैं difference between standing and single use plan. Period, they are formed for a long period. Standing plan जो होते हैं वो लंबे समय के लिए फॉर्म किए जाते हैं, ठीक है। वेयर सिंगल यूज प्लान में ये बोलते हैं they are formed for a short period and discarded when the assignment project is cover. ये डिस्कार्ड कर दिए जाते हैं वंस असाइनमेंट या प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है। सिंगल यूज है मतलब इसका सिंगल यूजेज ही होगा ना, जिस काम के लिए बना होगा एक बार वो काम कंप्लीट हो गया तो इसका भी कोई इस्तेमाल नहीं होगा उसके बाद। स्कोप की बात करें तो ये बोलते हैं इसकी वाइड स्कोप होती है क्योंकि ये होल ऑर्गेनाइजेशन को अंदर लेके चलता है। वेयर सिंगल यूज प्लान की बात करें तो इसकी नैरो स्कोप होती है। भाई तुम थोड़ा सा लॉजिक वैसे ही लगा लो, ये प्लान एक ऐसा होने वाला है जो लॉन्ग लास्टिंग वे में चलेगा, अलग अलग सिचुएशंस पे फिट होगा, तो ऑब्वियसली उसको थोड़ा सा ब्रॉड वे में बनाने की वो कोशिश करेंगे तो उसका स्कोप ऑब्वियसली बड़ा होगा। ये सिंगल यूज प्लान है जो एक पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए बनेगा, अब पर्टिकुलर सिचुएशन के अकॉर्डिंग बना है तो कस्टमाइज्ड होगा, उसी सिचुएशन पे फिट होगा, तो ऑब्वियसली वो नैरो स्कोप रखेगा ना। थर्ड बोलते हैं frequency of use, they are repetitive in nature. Standing plans repetitive होते हैं क्योंकि बार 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 इस्तेमाल होने वाले हैं। They are one time plan not use for recurring situation, ये रेकरिंग सिचुएशंस पे इस्तेमाल नहीं होते हैं। देन एग्जाम्पल्स की बात करें तो यहाँ पे एग्जाम्पल आ जाते हैं पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, मेथड्स, यहाँ आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स, बजट्स। अच्छा एक चीज़ सुनो, ये जो एग्जाम्पल वाला पॉइंट है ना, इसका सबसे पहले स्क्रीनशॉट लो क्योंकि इससे रिलेटेड ना एमसीक्यू भी पूछे जा सकते हैं। They can ask you policies, procedures, methods, standing plan होते हैं या फिर सिंगल यूज प्लान होते हैं, तो तुम्हें वहाँ पे टिक करना होगा सिंगल यूज स्टैंडिंग प्लान किस तरह का प्लान है। वो स्पेसिफिकली प्रोसीजर्स के बारे में पूछ सकते हैं कि प्रोसीजर बताओ किस तरह का प्लान होता है, स्टैंडिंग प्लान, डेरिवेटिव प्लान या फिर हमारा सिंगल यूज प्लान या फिर नन ऑफ द अबव। तो ऐसे में you will have to mark this is a standing plan. तो ये इस बेसिस पे, इस पॉइंट के बेसिस पे they can ask you multiple MCQs, so इसको थोड़ा ध्यान से देख लो। Policies, procedures, method, P P M आपके होंगे standing plan, P P M S T, ठीक है। वेयर एज ऑब्जेक्टिव्स और बजट आपका होगा single use plan, S U, O B S U, O B S U, P P M S T, P P M S T मतलब पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, मेथड, ये तीनों होंगे आपके स्टैंडिंग प्लान, और ओ बी एस यू बोले तो ऑब्जेक्टिव और बजट होंगे आपके सिंगल यूज प्लान, ठीक है। अब कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे इंस्टाग्राम पे ना कॉन्स्टेंटली मैसेज कर रहे हैं कि मैम ऐसा कोई वीडियो बनाइए जिसमें हमें पता चले कि हमें भी पॉइंट्स याद कैसे रखने हैं, क्योंकि business studies में सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है पॉइंट्स याद रखना, ठीक है। तो मैंने उसको मतलब अपने दिमाग में बिठा लिया है उस रिक्वायरमेंट को आपकी, और मैं बहुत ही जल्दी उस पर एक वीडियो बना दूंगी। So just wait for some time, आपके पास वो वीडियो आ जाएगी जिससे आपके लिए मेमोराइज़ करना आ, किसी भी उसको पॉइंटर्स को, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, नेचर, फीचर जो भी होते हैं उनको याद रखना थोड़ा सा सिंपल होगा। ओके, ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, दस एक मिनट की होगी, बट मैं बता दूंगी आपको। ओके, चलिए थर्टीएथ क्वेश्चन एक केस बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें ये बोल रहे हैं, In 2015, Naveen left his luxurious life in Mumbai, where he worked as a manager for Blue Birds Limited. He shifted to Begampur, Chhattisgarh to fulfill his grandmother's dream of converting their 25-acre ancestral land into a fertile farm. For this, he set up out specific goals along with the activities to be performed to achieve the goals. Every activity was a challenge since he was clueless about farming. He learned every activity from filling the land to sowing the seeds. To aid farmers, he launched his own company, Innovative Agriculture Solutions Private Limited. It was difficult initially as no one trusted an urban youth telling farmers about farming, but when everything was discussed in detail, the farmers started taking interest. He wanted to ensure that the future events meet effectively the best interest of the company. Through sales forecasting, he prepared an annual plan for production and sales. He also found that the farmers grew only paddy, which was an activity of 3 to 4 months, and the land remained idle for the rest 8 to 9 months for the year. He not only identified but evaluated various alternatives through which the farms could be utilized for the remaining months of the year. Through current, uh, correct foresight and logical and systematic thinking based on analysis of all facts, all alternatives were examined and evaluated. He presented a plan to the farmers where after harvesting paddy, vegetables could be grown. Uh, the above case highlights the features of one of the functions of management by quoting lines from the above. Identify and explain these features. Okay. चलिए, I hope आपने ये केस स्टडी पढ़ लिया। वैसे भी मैं इस तरफ खड़ी हुई थी तो I hope आपको पूरा स्पेस मिल गया पढ़ने का। अब मैं इसकी हिंदी बता रही हूँ आप लोगों को। ये बात कर रहे हैं 2015 ए उसकी ईयर की, जिसमें एक लड़का था नवीन, जिसने मुंबई में अपनी आलीशान ज़िंदगी को गुड बाय बोलते हुए आ, वो शिफ्ट हो गया अपनी ग्रैंड मदर के गांव में, ठीक है। मतलब पहले मुंबई में ब्लू बर्ड्स लिमिटेड करके एक कंपनी थी जहाँ पे वो एक मैनेजर था, वो पोजीशन वो छोड़ के चला गया कहाँ पे, अपनी ग्रैंड मदर के ड्रीम को पूरा करने के लिए बेगमपुर छत्तीसगढ़ में। और उसके ग्रैंड मदर का क्या वो था कि इनकी मतलब 25 एकड़ एंसेस्ट्रल लैंड थी जिसको फर्टाइल फार्म में इसको कन्वर्ट करना था, वो उनका सपना था। For this he set out specific goals along with activities to be performed to achieve the goals. इसके लिए इसको स्पेसिफिक गोल्स को स्पेसिफाई uh, करना था, सेट करना था, और एक्टिविटीज़ क्या क्या परफॉर्म करनी है उन गोल्स को अचीव करने के लिए वो भी डिसाइड करना था।
Every activity was a challenge, हर एक एक्टिविटी एक चैलेंज थी। Since he was clueless about farming, क्योंकि उसको फार्मिंग के बारे में कुछ नहीं पता था। उसने सारी एक्टिविटीज़ को समझा, सीखा और फार्मर्स को मदद करने के लिए एक कंपनी बना दी जिसका नाम उसने रखा innovative agriculture solution private limited. ऐसा मानिए इसको खुद को कुछ नहीं आता था फार्मिंग के बारे में, ये मुंबई से आया था, बट इसका सपना था, ये जो सपना लेके आया था अपनी ग्रैंड मदर का सपना पूरा करने का, और फिर उसके चलते हुए उसने सारी चीज़ें सीखी और उसने खुद की एक कंपनी बनाई innovative agriculture solution private limited. Initially ना किसी ने भी इसके ऊपर ट्रस्ट नहीं किया, थिंकिंग अरे यार शहर से आया हुआ लड़का है, ऐसे कैसे हमें सिखा सकता है फार्मिंग के बारे में, हम तो खुद फार्मर्स हैं। बट आहिस्ता आहिस्ता जब लोगों ने इसकी बातें सुनी तो थोड़ा बहुत इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया। He wanted to ensure that the future events meet effectively the best interest of the company. तो ये चाहता था फ्यूचर में जितनी भी इवेंट्स हो वो कंपनी के इंटरेस्ट में हो। Through sales forecasting he prepared an annual plan for production and sales. Sales forecast कर रहा, मतलब इसने फोरकास्ट किया कि कितनी सेल्स हो सकते हैं, उसके बेसिस पे उसने एनुअल प्लान प्रोडक्शन और सेल्स का, अ, बनाया। He also found that the farmers grew only paddy. इसने ये भी देखा कि फार्मर्स ना सिर्फ राइस उगा रहे हैं जो कि चार से तीन महीने, तीन से चार महीने का काम है, और बाकी पूरे साल इनकी जो प्रॉपर्टी होती है, जो ज़मीन होती है, वो खाली पड़ी रहती है। He not only identified but evaluated various alternatives through which the farms could be utilized for the remaining months of the year. इसने ऐसे ऑल्टरनेटिव्स ढूंढे जिसके चलते हुए आठ से नौ महीने जो प्रॉपर्टी खाली पड़ी रहती है, जो फार्म्स खाली पड़े रहते हैं, उनको इफेक्टिवली इस्तेमाल किया जा सके। Through correct foresight and logical and systematic thinking based on analysis of all the facts, <clears throat> all alternatives were examined and evaluated. तो इसकी लॉजिकल और सिस्टमैटिक थिंकिंग के कारण जो एनालिसिस इसने प्रिपेयर की उससे सारे ऑल्टरनेटिव्स को अच्छे से बता दिया, जिसकी वजह से ये ऑल्टरनेटिव्स को एग्जामिन भी कर पाया, इवैल्यूएट भी कर पाया। He presented a plan to the farmer. इसने फार्मर्स को एक प्लान प्रेजेंट किया where after harvesting paddy vegetables could be grown, जिसके बाद जिसके चलते हुए मतलब जो प्लान था इसका जिसने फार्मर्स के सामने रखा था उसके चलते हुए इसने उन लोगों को समझाया कि जो आठ से नौ महीने आपकी प्रॉपर्टी खाली रहती है, फार्म्स खाली रहते हैं, उसमें आप वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हो। The above case highlights the feature of one of the functions of management. अच्छा, यहाँ पे अब जो बढ़िया क्वेश्चन है वो देख लो, थोड़ा सा ध्यान लगा के सुनना मैं क्या बोलने वाली हूँ। ये बोल रहे हैं कि आपको फीचर्स बताने हैं मैनेजमेंट के उस फंक्शन के जिसके बारे में ऊपर बात हुई है। कहने का मतलब ये है इन्होंने तुम्हें बताया ही नहीं है कि कौन से फंक्शन के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, ये तुम्हें खुद का दिमाग लगा के बताना है, ठीक है। तो ये आ, मतलब क्योंकि अभी तो तुम्हें पता है planning चैप्टर पढ़ रहे हैं तो तुम्हारे लिए बहुत ईजी होगा गेस करना कि planning के फीचर्स ही पूछ रहे हैं, बट अगर सेम क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में आ जाएगा तब वहाँ पे तुम्हें नहीं पता होगा कि कौन से चैप्टर से पिक किया गया है। तो तुम्हारा पूरा आंसर इसी के ऊपर डिपेंडेंट होगा। अगर मान लो तुमने गलती से गलत वाला फंक्शन डिसाइड कर लिया ना कि भैया ये वाला फंक्शन सही है, तो भैया तुम्हारा पूरा आंसर गलत हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो सबसे पहले तो तुम्हें ये दिखा देखना होगा कि पूरे उसमें बात किसके बारे में हुई है, कौन से फंक्शन के बारे में हुई है। जैसे वर्ड्स लिखे हुए थे कि उसने दिमाग लगाया, ऑल्टरनेटिव सोचे, उन ऑल्टरनेटिव में से बेस्ट वन सेलेक्ट किया वेजिटेबल वाला, और फिर फार्मर्स को कन्विंस किया। तो ये सारे अलग अलग स्टेप्स ही बता रहे हैं वो planning प्रोसेस के, राइट। तो वहाँ से तुम्हें थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि planning के बारे में बात करें, और आपको कोट करते हुए लाइन्स अलग अलग फीचर्स को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, planning के जो भी फीचर्स इस पर्टिकुलर केस स्टडी में इस्तेमाल हुए हैं। हुआ क्या इस केस स्टडी में, सिंपल सी बात है, एक लड़का था, मुंबई में रहता था, अपने लाविश लाइफस्टाइल को छोड़ के वो छत्तीसगढ़ चला गया ताकि वो अपने एंसेस्ट्रल लैंड को, मतलब जो बुजुर्गों द्वारा दी गई लैंड होती है उसको फर्टाइल बना सके, ठीक है। उसे नॉलेज नहीं थी फार्मिंग की कुछ भी, उसने इनिशियली सब कुछ सीखा, खुद की एक कंपनी फॉर्म की और फिर दूसरे फार्मर्स को भी हेल्प करना प्रोवाइड, मतलब सपोर्ट प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। बट बाकी के फार्मर्स उस पर रिलाई नहीं कर रहे थे, थिंकिंग ये मुंबई से आया हुआ लड़का हमें क्या सिखा पाएगा। बट then जब उसने सारी चीज़ें सिस्टमेटिक तरीके से उन्हें दिखाई तो वो लोग थोड़े इंस्पायर हुए कि हाँ ठीक है यार, मतलब बंदे में दम है। और इसने लोगों को बताया कि आप सिर्फ तीन से चार महीने पैडी ग्रो करते हो अपने फार्म से, उसके बाद पूरा साल फ्री रहते हो, बढ़िया उस टाइम पे भी अपने लैंड को इस्तेमाल करो ना, कुछ और वो उगाओ। तो वेजिटेबल उगाने का सजेशन दिया और इस तरह से इसने मतलब हर एक चीज़ को तरीके से अपने यहाँ पे सेट करा। अब आपको यहाँ पे planning के कुछ फीचर्स बताए गए हैं पूरी केस स्टडी में, तो लाइंस कोट करते हुए उन सारे फीचर्स को आपको लिखना है। That's your task in this particular question, ठीक है। आया इतना समझ? चलिए हम आंसर पे। ओके, सो फीचर्स देख लेते हैं कौन कौन से हैं। For this he set this goals, ऐसे करके एक लाइन थी ना कि इसके लिए उसने गोल सेट किए, ये किया वो किया। तो this line indicates the following feature of planning. ये लाइन इंडिकेट करती है फॉलोइंग फीचर कौन सा? Planning focuses on achieving objectives. Planning का मेन फोकस होता है ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना। यहाँ पे ये गोल्स के बारे में बात कर रहे हैं, गोल्स सेट कर रहे हैं, तो ऑब्जेक्टिव तो सेट कर रहे हैं, तो planning शुरू ही यहीं से होता है। planning में तो काम ही यही होता है कि हम ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं जो कि आगे चल के हमारे कंट्रोलिंग में भी इस्तेमाल होती है एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करने, मतलब वो करने के लिए। It says every organization has a set of goals to be achieved. Planning involves setting goals and determining the most economical and viable course of action to achieve the predetermined goals. Thus, planning is purposeful. Planning में बेसिकली हम क्या करते हैं, प्रीडिटर्मिन्ड गोल्स को अचीव करने की कोशिश करते हैं, इसलिए planning एक पर्पसफुल गो वो है, काम है। सेकेंड है he not only dash the year, ऐसे करके एक लाइन थी जिसमें ये बोलते हैं इन्वॉल्व होता है डिसीजन मेकिंग, चूजिंग अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स में से। मैंने आपको बताया था ना अभी वो भी करते हुए कि आप कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे कौन से फंक्शन के बारे में बात करें, तो मैंने आपको बताया था कि ऑल्टरनेटिव्स के बारे में बात हुई थी, उसमें से उसने बेस्ट वन सेलेक्ट किया था, ये किया था, वो किया था। तो ऑल्टरनेटिव में से बेस्ट वन सेलेक्ट करना कि क्या होता है, डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट होता है। और ये शायद एक एमसीक्यू में भी पूछा गया था कि डिफरेंट ऑल्टरनेटिव में से एक सेलेक्ट करना क्या काम होता है, तो उसमें चार वो दिए हुए थे और उसमें आंसर था decision making. Through correct dash evaluated, एक लाइन थी एनालिसिस और इवैल्यूएशन वाली, उसमें ये बोल रहे हैं planning is a mental exercise, मतलब उसमें इंटेलेक्चुअल वो प्रोसेस है, उसमें दिमाग लगता है, उसमें आपको थोड़ा बहुत अपने सर पे अपने दिमाग पे जोर डालना पड़ता है, चीज़ें सोचनी पड़ती हैं, इवैल्यूएशन करना पड़ता है। तो इवैल्यूएशन वगैरह वर्ड देख के हमें सीधा हमारे दिमाग में आता है कि it's a mental exercise. It says it is a mental exercise as it requires creativity, imagination and higher thinking skills with sound judgement. It is an intellectual activity of thinking rather than doing. It requires a logical and systematic thinking rather than guesswork और विशफुल थिंकिंग। इसमें सिर्फ आप गेस वर्क नहीं लगाते हैं, आप इसमें, अ, दिमाग लगाते हैं, सोच विचार करके ही सारी planning करते हैं। अच्छा चलो, ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है, इसलिए पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये भी स्क्रीनशॉट ले लो। Now let's talk about question number 31. Okay, so 31st question में ये बोल रहे हैं, a company is manufacturing baby garments. The manager wants to increase the profits by purchasing new high-speed machines or increasing the sale price or using waste material in manufacturing soft toys. He decided that by using waste material to increase the profit is the best solution for him. First, identify the concept of management involved here. अब मैं बता दूं, आगे के क्वेश्चन आपके तभी सॉल्व हो पाएंगे जब आप इस क्वेश्चन का आंसर सही से कर लेंगे। सेकंड है, mention the steps involved in the above process by quoting lines from the question. To complete the process of the concept identified, what further steps does the manager have to take? सबसे पहले तो कॉन्सेप्ट को आइडेंटिफाई करो, इतना सा सब पढ़ के। उसके बाद उस मतलब उसमें कौन-कौन से स्टेप्स यहाँ पे बताए गए हैं उस प्रोसेस के, वो आइडेंटिफाई करो। और फिर थर्ड में बाकी के बचे हुए स्टेप्स आपको लिखने हैं, ठीक है। क्या है, कंपनी मैन्युफैक्चर कर रही है बेबी गारमेंट्स, बच्चों के लिए गारमेंट्स, ठीक है, बहुत कमा रही होगी क्योंकि आप सबको पता है बच्चों के गारमेंट्स ज़्यादा महंगे मिलते हैं इन कंपैरिजन टू बड़ों के garments. The manager wants to increase the profits by purchasing new high speed machines. जो मैनेजर है वो प्रॉफिट को इंक्रीज करना चाहता है न्यू हाई मशीन्स को परचेज करके और सेल्स प्राइस को इंक्रीज करके, और वेस्ट मटेरियल से वो सॉफ्ट टॉयज मैन्युफैक्चर करना चाहता है। मतलब बेबी गारमेंट्स तो बना ही रहा है, साथ में बहुत सारे कपड़े ऐसे होते हैं ना छोटे मोटे जो लीरे बोलते हैं उसे लोकल लैंग्वेज में, तो वो लीरे जो ख-, ख़राब हो जाते हैं उनको इस्तेमाल करके वो बेबीज़ के लिए सॉफ्ट टॉयज़ बनाना चाहता है। तो आपको ही decided that using waste material to increase the profit is best solution for him. इसने डिसाइड किया है कि वेस्ट मटेरियल इस इन, मतलब यूज़ करके ये प्रॉफिट को इंक्रीज कर सकता है और वो बेस्ट सॉल्यूशन होगा इसके लिए। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्सेप्ट पता लगानी है, फिर जितनी प्रोसेस लिखी हुई है उसमें कौन-कौन से स्टेप्स इंक्लूडेड है वो बताने हैं, बचे हुए स्टेप्स और बताने हैं, ठीक है। That's the question.
And now let's move to the answer. The concept involved here in the given situation is planning. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उसने अभी भी कुछ करना शुरू नहीं किया है, उसने कुछ भी अभी तक करना शुरू नहीं किया है। ये सारी चीज़ें उसके दिमाग में चल रही है कि मैं ऐसा करूँगा, मैं वैसा करूँगा, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी था। अभी तुम्हें पता है planning चैप्टर की बात हो रही है, तुम्हारे लिए ईजी होगा आंसर करना, लेकिन पेपर में अगर ये क्वेश्चन आता तो तुम थोड़ा सा हिल जाते कि यार ये एग्जैक्टली कौन से कॉन्सेप्ट के बारे में बात करें। तो ऐसे में बता दो तुम लोगों को कि भाई ये देख लेना कि जो वो बोल रहे हैं क्या वो पास्ट में हो चुका है या फिर जो वो बोल रहे हैं वो फ्यूचर में होने वाला है। इफ़ वो चीज़ फ्यूचर में होने वाली है तो मतलब वो planning कर रहे होंगे, और अगर वो सब चीज़ें पास्ट में हो चुकी हैं तो वो डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, कुछ भी ऐसा आंसर हो सकता है, ठीक है। सो अगर सोचा ही जा रहा है सिर्फ अभी तो वो planning प्रोसेस का हिस्सा है। Manager of the baby garments manufacturing company must take the following steps before deciding to use waste material to increase profits of the company. ये बोल रहे हैं कि उसको ये डिसाइड करने से पहले कि वेस्ट मटेरियल को इंक्रीज मतलब प्रॉफिट इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल करना है, उसको डिसाइड करने से पहले उन्हें एक और चीज़ के मतलब ये सारे स्टेप्स इंक्लूड कर लेने चाहिए। सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव सेट करो, डेवलप करो प्रीमाइसेस, आइडेंटिफाई करो different different course of action, उसमें से फिर इवेलुएट करो सारी चीज़ें, बेस्ट ऑल्टरनेटिव को डिसाइड करो और कंप्लीट करो process. Managing, planning manager has to take the following process, implement the plan और फॉलो अप एक्शन। इंप्लीमेंट करके और फॉलो अप करके थर्ड क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। सो बेसिकली planning प्रोसेस को ही पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, वही आपको करना था। चार पांच स्टेप्स ऑलरेडी, uh, जिनके बारे में बात हो रही थी वो हो रही थी, और कंप्लीट करने के लिए प्रोसेस हमें ये दो स्टेप्स और करने पड़ेंगे, ये लास्ट के दो स्टेप्स हैं, ठीक है। चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। And that's 32nd question. ये बोल रहा है which type of plan is referred in the following statements, name and explain them. कौन से टाइप के प्लान के बारे में इन स्टेटमेंट्स में बात हो रही है, आपको उन्हें नेम करना है एंड एक्सप्लेन करना है। ये आया ट्रिकी क्वेश्चन, मतलब बढ़िया वाला क्वेश्चन आया है ये आपका। ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, इसलिए इन्हें थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। फर्स्ट है ends which the management seeks to achieve. Ends जो कि मैनेजमेंट सीक कर रहा है अचीव करने के लिए, एंड रिजल्ट जिनको मैनेजमेंट पाना चाहता है। That's the first question. Exact manner in which any work is performed, exact तरीका जिसमें एक पर्टिकुलर काम किया जाता है। Prescription of what and what not to be done, क्या करा करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वो प्रिस्क्राइब करना, ठीक है। And the prescribed way in such a task is performed, एक प्रिस्क्राइब्ड वे जिसमें एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म की जाती है। इन दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा और एक बार देख लीजिए क्या होगा आपका आंसर हर एक उसमें।
एग्जैक्ट एंड जो कि मैनेजमेंट सीख करती है अचीव करने के लिए, एग्जैक्ट मैनर जिसमें कोई काम परफॉर्म होगा, prescription of what and what not to be done, and then prescribed way in which a task is to be performed. Second और फोर्थ आपको कंफ्यूजिंग लग सकता है, एक का आंसर दूसरे में मर्ज हो सकता है, ध्यान से करिएगा। And the correct answer is first है objective, ends which we want to achieve. Ends मैंने बताया भी था, एंड्स जिसे हम अचीव करना चाहते हैं। मैं हमेशा ऑब्जेक्टिव में आपको ऐसा करके बताती हूँ ना कि वो चीज़ जो हम पाना चाहते हैं वो कौन सा वाला टाइप ऑफ प्लान होगा, वो ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव को इन्होंने यहाँ एक्सप्लेन किया और मैं एक्सप्लेनेशन में नहीं जा रही हूँ बिकॉज ऑब्जेक्टिव मैं ऑलरेडी बहुत बार एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सेकेंड है आपका प्रोसीजर, किसी भी काम को करने का the exact manner in in which any work is to be performed, किसी भी काम को करने का सही तरीका, प्रोसीजर जिसमें स्टेप्स होते हैं। थर्ड है रूल्स, क्या करना है क्या नहीं करना है। यहाँ पे तुम शूज नहीं उतार सकते, ऐसा तुम नहीं कर सकते हो, यहाँ पे तुम नहीं थूक सकते हो, यहाँ पे पॉलिथीन्स बैंड है, ये सारी चीज़ें बताते हैं क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो। ये किसी भी जगह की क्या होता है, रूल्स होते हैं। एंड द लास्ट है हमारा मेथड। ये बोलता है कि भैया अगर हमें कोई भी काम को कोई भी, अ, मतलब प्रेस्क्राइब्ड वे, तरीका, ठीक है, इसमें एग्जैक्ट मैनर बताया जाता है, इसमें प्रेस्क्राइब्ड वे बताया जाता है किसी टास्क को परफॉर्म करने का। इसलिए मैं बोल रही थी दोनों में कंफ्यूज मत होना, एक में सीक्वेंस आता है, एक में रूटीन जॉब को प्र-, अ, कंप्लीट करने का तरीका बताया जाता है, ठीक है। तो ये सारे आपके एक्सप्लेनेशन है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन सबका। एंड अब आ गया हमारा last second question, that is thirty third question. ये केस स्टडी है इंटरनेशनल एम्बिशंस ऑफ एसर के बारे में। The Essar group is looking to step up its, मैं इस साइड होके रीड कर रही हूँ, सो जो भी स्टूडेंट्स खुद से रीड करना चाहते हैं वो पॉज कर सकते हैं इस टाइम पे वीडियो को, ठीक है, और रीड कर सकते हैं। The Essar group is looking to step up its global operation by entering the riskier but profitable markets of Africa, Eastern Europe and Middle East. In its core business of steel, the Essar Group is also looking at a proposal to acquire an integrated steel plant in Eastern Europe. The group has also announced its intention of setting up greenfield steel manufacturing operation in Sharjah, Qatar and Iran. It has plans to set up 50-50 joint venture with state-owned Qatar Steel Company for a 1.5 million ton steel plant, along with 1 million ton steel rolling plant on the outskirts of the Sharjah and another ton, ton per annum steel plant in Iran, according to a recent Essar newsletter. But the Indonesia branch of Essar, where, uh, the group runs a cold rolling complex, is expected to look for merger and acquisition opportunities in the region. Explain how far, uh, how can Essar Group benefit from planning.
ओके, सो आंसर आपने थोड़ा बहुत देख लिया है, बट मैं आपको पहले केस स्टडी समझा देती हूँ क्या बोलना चाह रहे हैं। They are saying the Essar Group is looking to step up its global operation by entering into the riskier uh, but profitable markets of Africa. ये पहले कुछ सिलेक्टेड एरियाज में लिमिटेड है, अब ये अपने ऑपरेशंस को बढ़ाना चाहते हैं क्योंकि ये ग्लोबल जाना चाहते हैं, तो ये ऐसे रिस्कियर वेंचर्स खोलना चाहते हैं, मतलब ऐसे एरियाज में कदम रखना चाहते हैं जो रिस्की तो होंगे लेकिन प्रॉफिटेबल भी होंगे। हमने सुना हुआ है ना, the more the risk the more will be the profit, right? तो जितना रिस्क इन्वॉल्व होगा उतना प्रॉफिट होगा। तो ये ऐसे वेंचर्स में अब जा रहे हैं, मतलब ऐसे एरियाज में जा रहे हैं जहाँ पे इनको रिस्क तो मिलेगा मिलेगा लेकिन साथ में प्रॉफिट भी मिल सकता है। In its core business of steel, the Essar Group is also looking at proposal to acquire an integrated steel plant in Eastern Europe. ये ईस्टर्न यूरोप में एक स्टील प्लांट को, इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट को खरीदने के बारे में सोच रहे हैं, एक्वायर करने के बारे में बेसिकली, कि अपने अंदर ले लेंगे उसे। The group has also announced its intention of setting up greenfield steel manufacturing operation. Greenfield का मतलब क्या होता है? For the very first time scratch से किसी चीज़ को कहीं पे लाना। तो ये शारजाह, कतर एंड ईरान में ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट मतलब फर्स्ट प्लांट खोलना चाह रहे हैं। It has plans to set up fifty fifty joint venture with state owned Qatar Steel Company. Qatar Steel Company के साथ जॉइंट, मतलब स्टेट के द्वारा जो ओन की जाती है उसके साथ ये जॉइंट वेंचर में आना चाहते हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे। One point five million ton steel plant along with one million ton steel rolling plant on outskirts of Sharjah and another top ton per annum steel plant in Iran. अलग अलग वो फिगर्स बताई हुई हैं according to our recent Essar newsletter, मतलब इनकी न्यूज़ लेटर के अकॉर्डिंग ऐसा बताया गया है कि यहाँ यहाँ इस इस प्लेस पे ऐसा ऐसा सब प्लान कर रहे हैं। Even the Indonesia branch of Essar, where the group runs a cold rolling complex, is expected to look for a merger. Indonesia में भी जो इनकी ब्रांच है वो भी मर्जर एंड एक्विजिशन अपॉर्चुनिटीज ढूंढ रही है अपने रीजन में। आप बताइए कि किस प्रकार से एसर को planning से मदद मिलेगी। तो यहाँ पे बेसिकली आपसे planning के एडवांटेजेस पूछे हुए हैं जो कि इस पर्टिकुलर सिचुएशन पे फिट होते हैं, ठीक है। तो first they are saying planning provides direction. Planning direction provide करती है by stating in advance how work is to be done in future. Planning provides direction for action. It clearly defines what the employees have to do, when to do and how to do and for whom to do. Uh, when employees are aware of what they have to do and uh, departments and individuals are able to work in coordination. If there is no planning, employees would work in different different direction. ये आपको एक दिशा दिलाती है जो आपको बताती है कि आपको सारे एफर्ट्स किस दिशा में लगाने हैं। अदरवाइज सारे ऐसे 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 जाने लग जाएंगे एम्प्लॉयज़ अपने अपने एफर्ट्स के साथ, तो ऑर्गेनाइजेशन का भला नहीं हो पाएगा। So it basically provides you direction. It reduces the risk of uncertainties. ये अनसर्टेनिटीज़ के रिस्क को रिड्यूस करती है। ऑब्वियसली जब आप फोरसाइटनेस इस्तेमाल करके फ्यूचर के बारे में planning कर रहे हो तो कोई भी चीज़ आपके लिए एकदम से शॉक की तरह नहीं आएगी कि बिल्कुल आपने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था ये कहाँ से आ गया ऐसा।
ऐसा नहीं होगा। आपके लिए हर एक चीज़ ऐसे होगी कि आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा था कि ये आ सकता था, तो you were mentally prepared for that thing. हमारे साथ होता है ना लाइफ में, अगर मान लीजिए कभी भी कुछ ऐसा एकदम से अलग सा कुछ हो जाता है, फर्स्ट से somebody was your best friend और अचानक से एक दिन वो बोलता है कि यार आई तो हेट यू, मैं तो पिछले कितने टाइम से तेरे लिए पाइल्ड अप था, मतलब मेरे अंदर तो तेरे अंदर गुबार भरा हुआ था। तो ऐसे में आपके लिए बड़ा अनएक्सपेक्टेड हो जाता है, ये कल तक तो ये मेरे लिए मतलब इतना कर रहा था, मेरा सोल ब्रदर सोल सिस्टर बना हुआ था, आज मतलब कुछ है ही नहीं। तो ये अनएक्सपेक्टेड होगा। लेकिन जब किसी की दोस्ती टूटती है तो वो एक दिन में नहीं टूटती, वो आहिस्ता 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 ग्रजेस आते जाते आते जाते आपको सामने वाले के you know हरकतों में फील होना शुरू हो जाता है कि ये इंसान आपसे खिंच रहा है, आप उससे खिंचने लग जाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं आहिस्ता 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 आता है। तो you are mentally prepared कि हाँ हमारी दोस्ती अब शायद ज़्यादा टाइम नहीं चलेगी, राइट। तो वो आपके लिए थोड़ा ईजी भी हो जाता है। तो planning आपको बेसिकली वही वाली सिचुएशन में मदद करता है कि आहिस्ता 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 आपको फ्यूचर के लिए प्रिपेयर कर रहा है कि भैया देखो ये चीज़ फ्यूचर में आने वाली है, तो you have to be prepared for that thing. अभी से अपने आप को प्रिपेयर करना शुरू कर दो। Planning reduces overlapping and wasteful activities. जब आप हर एक चीज़ प्लान्ड वे में करते हो तो आप कोई भी एक्टिविटी दो बार नहीं करोगे या कोई भी एक्टिविटी ऐसे नहीं होगी जो स्किप हो जाएगी। हर एक एक्टिविटी पे जितना अमाउंट ऑफ टाइम आपका लगना चाहिए, एनर्जी लगनी चाहिए, वो लगती है। Planning promotes innovative ideas. Planning से इनोवेटिव आइडियाज़ प्रमोट होते हैं। कैसे? जब आप सोचते हैं, planning करते हैं तो दिमाग लगता है, दिमाग लगता है तो आपकी क्रिएटिविटी निकल के आती है, इनोवेशंस निकल के आते हैं, नई नई ज़रूरतें, नई नई ज़रूरतों के को पूरा करने के लिए आप दिमाग लगाते हैं तो नए नए आइडियाज़ आपके दिमाग में वैसे भी रोल होते रहते हैं। चलिए अब हम आ गए हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर 34। ये इस सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है और ये भी अगेन क्या है, एक केस स्टडी है। क्या बोलती है, लेट्स रीड इट। ये केस स्टडी है ministry draws a plan to turn around SEBs by 2008 की। इसमें ये बोल रहे हैं to give a boost to the financial health of state electricity boards, SEBs जिसे हम बुलाते हैं, the power ministry has outlined an 11 point agenda to initiate their financial turn around by 2007-2008. Suggestions include changes in the way distribution utilities submit tariff fixation petitions to the regulators and introduction of the concept of a proper time-bound business plan. The ministry has asked all utilities to adopt a multi-year tariff approach while fixing the while filing the next tariff petition for 2007-8 before the state regulator. This must be undertaken before December 2006. It has also asked utilities to have a state-approved business plan with the identifiable goals for a 3, 6 and 12 months period. Also, approval needs to be sought from the state regulator for automatic tariff adjustment to recover additional fuel and other unanticipated costs. In spite of pre-planning of the power ministry, SEBs may not achieve the outlined goals. Explain why. Okay, that's your first question, but before that, let's understand the meaning of this case study. Okay, ये बोल रहे हैं कि हम अपनी एस को मतलब स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स को एक फाइनेंशियल हेल्थ का बूस्ट देना चाह रहे थे। कि कौन देना चाह रहा था? पावर मिनिस्ट्री देना चाह रही थी। उन्होंने 11 पॉइंट एजेंडा बनाया है, मतलब ऐसा एक एजेंडा बनाया है जिसमें 11 पॉइंट्स हैं जिन पे ये वर्क करने वाली हैं to initiate their financial turn around by 2007-2008। क्योंकि आप जानते हैं आपकी बुक थोड़ी पुरानी है तो केस स्टडीज भी थोड़ी पुरानी पुरानी ही उठाते हैं। 2007-8 की बात हो रही है। Suggestions include changes in the way distribution utilities submit tariff fixation petitions to the regulator. ये बोल रहे हैं सजेशंस में एक सजेशन ये भी है कि किस तरह से टैरिफ फिक्सेशन पिटिशंस जो रेगुलेटर के पास सबमिट होती हैं उनमें चेंजेस किए जाएंगे, और introduction of concept of proper time bound business plan, और proper time bound business plan कैसे बनाए जाएंगे। टाइम बाउंड बोले तो आ, एक पीरियड डिसाइड करके कि भैया ये प्लान अगर अचीव करना है तो ये within this time period achieve करना है। The ministry has asked all utilities to adopt a multi-year tariff approach while fixing the next tariff petition for 2007-8. Ministry ने सारी utilities को बोला है कि multi year tariff approach fix करें, मतलब जब भी नेक्स्ट टैरिफ पिटिशन अपन फाइल कर रहे होंगे 2007-8 के बाद की या, या उस ईयर की, before the state regulator, regulator के पास। This must be undertaken before December 2006. 2006 से पहले, दिसंबर 2006 से पहले ये चीज़ करनी होगी आपको। It has also asked utilities to have a state approved business plan with identifiable goals for a 3, 6 and 12 month period. तीन, छः और बारह महीने के पीरियड्स के आइडेंटिफाइबल गोल सेट किए जाएंगे कि तीन महीने में ये अचीव करना है, सिक्स मंथ्स में ये अचीव करना है, बारह महीने में ये अचीव करना है। Also approval needs to be sought from the state regulator for automatic tariff adjustment. Approval भी लिया जाएगा स्टेट रेगुलेटर द्वारा ऑटोमेटिक टैरिफ एडजस्टमेंट्स का to recover additional fuel and other unanticipated cost. मतलब हर चीज़ के लिए परमिशन ना मांगते रहे, थोड़ा बहुत वो खुद से भी ऑटोमेटिक वे में एडजस्टमेंट कर पाएँ ताकि वो एडिशनल फ्यूल की कॉस्ट को रिकवर कर पाएँ और जितनी भी अनएंटिसिपेटेड, मतलब जिनको पहले से वो नहीं एंटिसिपेट कर पाए थे, नहीं उनके बारे में पता लगा पाए थे, उन कॉस्ट को भी पूरा करने के लिए they can adjust the tariff amount. ठीक है, ये बोल रहे हैं कि इतनी प्री planning करने के बावजूद भी एस ई बीज अपना आउटलाइन गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे, एक्सप्लेन करिए वाई। ठीक है, I hope case study आपको समझ में आई है, कुछ ज़्यादा टेक्निकल केस स्टडी है, but the answer is like this. देखिए इन्होंने ऑब्वियसली planning के बारे में बात करी, यहाँ पे लिखा हुआ है प्री planning, planning से पहले जो चीज़ें की जाती हैं वो सारी चीज़ें करने के बावजूद भी ये वो नहीं कर पाएंगे अचीव। अब इसमें वो planning के बारे में कुछ नेगेटिव बोलना चाह रहे हैं, तो आपको ऑब्वियसली यहाँ से पता चल गया होगा कि आंसर में नेगेटिव पॉइंट्स आएंगे, डिसएडवांटेजेस आएंगे किसके, planning के। तो first this say planning does not guarantee success. मतलब मान लीजिए कोई इंसान planning करता ही करता है, हर बार करता है, तो ज़रूरी थोड़ी ना हर बार वो सक्सेस अचीव करेगा। समटाइम्स ऐसा होता है कि बहुत planning करने के बावजूद भी आपको सक्सेस नहीं अचीव हो पाती है। तो इसका मतलब ये होता है कि planning कोई गारंटी नहीं दे रही है सक्सेस की, planning सिर्फ आपकी मदद कर रही है कि सक्सेस तक वो आपको ले जा पाएगी। लेकिन इससे शॉर्ट शॉर्ट आपको गारंटी मिल जाएगी नहीं भाई तुम्हें तो तुम तो पक्का ही सक्सेसफुल हो गए। That's not necessary okay planning does not work in dynamic environment planning dynamic environment में वर्क नहीं करती। जब आपके आसपास की चीज़ें बदल रही होती हैं, आपने बहुत ही इनफ्लेक्सिबल प्लान्स बनाए हैं जो आसपास की चीज़ों के अकॉर्डिंग मोल्ड नहीं हो पा रहे, ऑल्टर नहीं हो पा रहे, देन इन दैट सिनेरियो तुम्हारे प्लान बिल्कुल धरे के धरे रह जाएंगे, कोई उनका फ़ायदा नहीं होगा। अच्छा, मैं अब ये पढ़ नहीं रही हूँ, मैं सिर्फ आपको एक्सप्लेनेशन देती जा रही हूँ, ठीक है। तो ये आप खुद रीड कर लेना, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify one limitation of planning involve in this case. एक लिमिटेशन जो कि planning का इन्वॉल्व है इस केस में। And they say business environment consists of social, economic and legal and other factors such which keeps on changing. The organization has to adapt itself to such changing environment. Planning does not work in a dynamic environment. Planning dynamic environment में वो नहीं करते हैं। सी, ये केस स्टडी थोड़ा टेक्निकल था, but I didn't like the questions. Questions की क्वालिटी बहुत ही एवरेज थी। सो ठीक है, इट्स ओके, एक आधे क्वेश्चन में एडजस्ट कर लो। एंड uh, ये पर्टिकुलर full package सीरीज़ का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है planning चैप्टर से रिलेटेड। आई होप इसमें जितने भी क्वेश्चंस थे वो तुम्हें बहुत ही अच्छे लगे। मैंने जो लिखने का पैटर्न तुम्हें बताया है उसे तुम फॉलो करोगे। टिप्स मैं और दूंगी एक अलग इंडिविजुअल वीडियो में। Uh, कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में तुम पूछ सकते हो। जितने भी इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन लिंक्स हैं वो सारे तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। And at the same time अगर तुम लोगों को बुक्स चाहिए तो तुम्हें पता है तुम्हें कहाँ कॉन्टैक्ट करना है, कैसे करना है, राइट। चलिए अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर का full package सीरीज़ का जो वीडियो आएगा बहुत ही जल्दी एक आध दिन में, उसमें मिलते हैं। उसका पीडीएफ कम्युनिटी पोस्ट से ले लेना, पहले अटेम्प्ट करके देख लेना, बढ़िया लगे तो उसके बाद तुम, मतलब बढ़िया लगे इन अ वे कि समझ में आए, नहीं समझ में आए, जो भी तुम्हारा वो हो पे आंसर चेक करने के लिए तुम वीडियो देख लेना, ठीक है। That's it. Thank you so much for watching this video.